Hello बच्चों, तो आज हम लोग gravitation चैप्टर का लेक्चर 8 पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें हम लोग पढ़ेंगे relation between gravitational field and gravitational potential. और जितनी भी टाइप्स ऑफ क्वेश्चंस इस पर पूछे जाते हैं ना, वो सारे क्वेश्चंस हम लोग टाइप वाइज पढ़ने जा रहे हैं, जिससे कोई भी क्वेश्चन इस टॉपिक से पूछा जाए तो हम लोग आसानी से उसे सॉल्व कर सके। ठीक है, चलो देखते हैं। तो सबसे पहले देखो relation between gravitational field and gravitational potential. अब जिस तरह का ये टॉपिक है ना, थोड़ा सा कुछ मैं रफ वर्क करके आप लोग को बताता हूं, जिससे थोड़ा सा कम से कम एक फीलिंग अटैच हो। देखो क्या, थोड़ा सा रफ वर्क देखो टॉपिक का नाम के आधार पर। सबसे पहले gravitation चैप्टर में हम लोग एक टॉपिक पढ़े क्या, ग्रेविटेशनल फोर्स। क्या पढ़े थे? ग्रेविटेशनल फोर्स। उसके बाद पढ़े Gravitational Field और उसके बाद पढ़े ग्रेविटेशनल पोटेंशियल। एकदम cut copy paste class twelfth physics में जब हम लोग पढ़ना चालू करेंगे इलेक्ट्रोस्टैटिक्स, वहां पढ़ेंगे electric force, electric field, electric potential. शुरुआती का तीन जो पार्ट है इलेक्ट्रोस्टैटिक्स का, ठीक है, एकदम एकदम सिमिलर, तो अच्छे से ध्यान से सुनना। अब सिंस हमने फोर्स पढ़ा, फील्ड पढ़ा, पोटेंशियल, इन दोनों के बीच में हमने एक रिलेशन पढ़ा। कहां पढ़े थे? जब Gravitational Field का डेफिनेशन पढ़ रहे थे ना, उसी समय क्या हुआ, इन दोनों के बीच का रिलेशन आ गया। कैसे? बोले फील्ड का डेफिनेशन ही था क्या Gravitational Field का, कि कितना फोर्स लगेगा पर यूनिट क्या है, छोटा सा मास, यानी कि ये टेस्ट मास। जैसे कि कलम रख दो, है ना, देखो ये फील्ड में है, ये Gravitational Field में है, पता है पृथ्वी है, पृथ्वी का Gravitational Field, उसके अंदर कोई छोटा सा एक टेस्ट मास रख दो, छोड़ दो, देखो पृथ्वी खींच ली अपनी ओर, है ना, तो कितना फोर्स लगा, तो कौन सा फोर्स है, ग्रेविटेशनल फोर्स ही है। यानी पता चल गया कि अच्छा अच्छा इन दोनों के बीच में जो रिलेशन होता है वो क्या होता है, E इक्वल टू हो गया कितना, F बटे एम। तो चलो शॉर्ट में बोलते हैं F ही बोलते हैं, अंडरस्टूड है, ग्रेविटेशनल है तो ग्रेविटेशनल ही है, फोर्स पर यूनिट मास। आज बारी है इन दोनों के बीच में रिलेशन पढ़ने की, ठीक, यही है फील्ड और पोटेंशियल के बीच में। तो जो रिलेशन डेराइव होकर के आएगा ना, वो मैं लिख देता हूं बेटा। देखो E इक्वल टू क्या आता है, माइनस डी वी बटे D R D R D R. यह है Gravitational Field, यह है पोटेंशियल। अब ये क्या है, क्या इसका मीनिंग होता है, कैसे आता है, तो उसको डेराइव करके लाते हैं। तो सीक्वेंस वाइज चल रहा है, चल रहा है। तो सारे लेक्चर सिस्टमेटिक देखना, बस एक ही रिक्वेस्ट रहेगा, लेक्चर सिस्टमेटिक देखना, क्योंकि अगर ये समझा हुआ रहेगा, ये लेक्चर समझा हुआ रहेगा तो भी मतलब तभी जाकर इन दोनों के बीच रिलेशन समझ में आएगा ना <laughs> कि कैसे आ रहा है। ठीक है, देखो लेट हम लोग बोलते हैं क्या, मेरे पास है एक मास एम, बहुत बड़ा सा मास। ये क्या है, इतना रीजन में ना उसका Gravitational Field है चारों तरफ। तो पता है कि भाई Gravitational Field अगर इतना रीजन में फैला हुआ है तो इसके अंदर अगर कोई छोटा सा अगर हम टेस्ट मास ले जाकर अगर रख दिए तो पता है कि बड़ा वाला मास करेगा क्या, मेरे टेस्ट मास को पकड़ करके खींच लेगा अपनी ओर।
एग्जाम्पल समझने के लिए इसको पृथ्वी ही मान लो भैया, इतना बड़ा, और ये है मेरा कलम, कलम ले जाके रखेंगे, छोड़ेंगे, देखो है ना नीचे गिर जाएगा, देखो जरा सेंटर की तरफ खींच लेगा, ठीक। तो बोलते हैं कि भाई इसके फील्ड के अंदर अगर आ गए ना तो बड़ा वाला मास क्या करता है, इस पर लगा देता है फोर्स। कौन सा फोर्स? ग्रेविटेशनल फोर्स लगा देता है। अब फोर्स ऐसे लगाएगा तो पता है ये वाला जो मास है वो होगा क्या, डिस्प्लेस कर जाएगा, यानी लेट इसका डिस्प्लेसमेंट वेक्टर जो है ना डिस्प्लेस किया, थोड़ा सा डिस्प्लेसमेंट, लेट it भी क्या डी आर से हम लोग उसको डिनोट करते हैं। अच्छा एक और चीज, रफ वर्क सब कुछ यही करते जाऊंगा धीरे धीरे, है ना, जो जरूरत पड़ेगा। यहां से पता चलता है कि Gravitational Field होता है फोर्स पर यूनिट मास, तो भाई फोर्स बराबर क्या हो जाएगा, फोर्स बराबर हो जाएगा m into E, m into E. अब ये भी वेक्टर क्वांटिटी, ये भी वेक्टर क्वांटिटी, दोनों पर अगर हम वेक्टर साइन ऐसे लगा दें तो पता चलता है कि भाई जिधर Gravitational Field होगा ना उसी डायरेक्शन में लगेगा क्या, फोर्स। किस पर लगेगा, मेरे छोटे से मास पर, है ना, उसी डायरेक्शन में फोर्स लगेगा। यानी ऐसे बोलो जिधर फोर्स लग रहा है वही फील्ड का डायरेक्शन हो गया, ठीक है। अच्छा तो भाई यहां पर देखो फोर्स लगा इधर, it means इस पॉइंट पर अगर बोला जाए यहां पर फील्ड का डायरेक्शन किधर होगा, तो इसके वजह से जो फील्ड का डायरेक्शन होगा वो भी किधर होगा, इधर ही होगा। समझ में हमें आता है, ठीक। अच्छा इसके Gravitational Field रीजन के अगर बाहर में इस कलम को ले जाकर रख दूं, यानी टेस्ट मास को यहां रख दूं, कहां पर, एट इन्फिनिटी पर, तब तो बोले भैया फिर ये रेंज से इसके बाहर चले गए ना, तो कोई ग्रेविटेशनल फोर्स यहां ना लगी, है ना। पोटेंशियल भी हमें पता है कि भैया इन्फिनिटी पे क्या होता है, जीरो, वहां कुछ नहीं होता है, ठीक। तो ये उसको आप खींच पाने में सक्षम नहीं। तो देखो कैसे हम लोग निकालने जा रहे हैं इन दोनों के बीच में रिलेशन। एक्चुअली हम लोग सहारा लेंगे पता है किसका बेटा, वर्क डन का। किसका सहारा लेंगे, वर्क डन का। तो भाई वर्क डन होता क्या है, देखो हर बार यही जरूरत पड़ने जा रहा, मैं क्या करूं <laughs> कुछ भी बोलूंगा ना, एक रफ वर्क हमें चाहिए। तो बोले वर्क डन होता क्या है, force dot displacement, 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 जो कि एफ एस कॉस थीटा हो जाता है, ठीक है। भाई छोटा सा वर्क डन बोलोगे तब क्या होगा, तो छोटा सा वर्क डन हो जाएगा फोर्स डॉट छोटा सा displacement F dot D S D S D S D S, ठीक है भाई। अब अगर हम बोलते हैं क्या, अगर work done by gravitational force बोलूं तो, तो बोले कि फोर्स कौन सा लेना पड़ेगा, ग्रेविटेशनल फोर्स लेना पड़ेगा। तो ठीक है, देख लो ग्रेविटेशनल फोर्स किधर है और डिस्प्लेसमेंट किधर है, तो एफ डॉट डी एस हमें पता है, उन दोनों के बीच का angle theta equal to zero degree अगर हुआ तो एफ एस कॉस थीटा जो भी हम लोग रख देंगे वैसे करके। तो एक तो वर्क डन जो है वो होता है एफ डॉट डी एस, छोटा सा वर्क डन। इस वर्क डन के फॉर्मूले में आया मेरा फोर्स, और इस फोर्स के अंदर आ गया देखो क्या, फील्ड। यानी पता चला कि ओ हो हो, अगर वर्क डन का फॉर्मूला लिखे ना तो उसके अंदर Gravitational Field चला आएगा। तो एक तो चीज आ गया, फिर देखेंगे कुछ रफ में करके कि Gravitational Potential कैसे आएगा। तो पहले जो आया है उसको प्यार से जरा लिख देते हैं, आ जाओ भाई। तो बोलेंगे क्या, देखो Small amount of work done, क्या लिख देंगे, small amount of work done by gravitational field. Short में लिखता हूं ऐसे करके, small amount of work done by gravitational, sorry gravitational force, gravitational force क्या हो जाएगा, तो बोले D W, small amount of work done by gravitational force, तो बोलेंगे ये हो जाएगा फोर्स डॉट डिस्प्लेसमेंट। तो मैं इजी वाला लेकर के समझा रहा हूं जिसे बहुत अच्छा से समझ में आए कि भैया रखे फोर्स लगा ग्रेविटेशनल वाला इधर, डिस्प्लेसमेंट हुआ इधर, ठीक है, एफ डॉट डी आर है इसे, है ना, नो डाउट यहाँ पर दोनों सेम डायरेक्शन में, तो थीटा इक्वल टू क्या हो जाएगा, जीरो डिग्री। तो एक स्पेशल केस ले लेंगे कि जब थीटा जीरो हो तो क्या, इन जनरल तो यही होगा, ठीक है, इक्वेशन नंबर वन। और एक और चीज देखो क्या, सिंस वी नो दैट, क्या है, सिंस वी नो दैट, हम लोग जानते हैं कि जो Gravitational Field होता है ना वो होता है कितना फोर्स लगा पर यूनिट छोटे से मास पर, यानी कि टेस्ट मास पर। तो कौन सा फोर्स, ग्रेविटेशनल फोर्स कितना लगा, ठीक है, तो ये फील्ड ये फोर्स, तो भैया यहां से ग्रेविटेशनल फोर्स बराबर आ जाता है m into E, equation number two. बोले कि इसको उठा करके यहां रख दो, सच that work done के फॉर्मूले में फील्ड मेरा चला आएगा। तो बोलेंगे देखो ये बन क्या जाएगा, ग्रेविटेशनल फोर्स हो जाएगा मेरा m into E dot D R. Equation number कितना हो गया, देखो थ्री हो गया। तो एक एक्सप्रेशन आया मेरा यहां पर small amount of work done में फील्ड चलाया। अब हम बोलते हैं भैया क्या आप, आपके पास कोई ऐसा फॉर्मूला है अनिल सर कि वर्क डन ही लिखो और पोटेंशियल चला आए, तो बड़ा मजा आ जाएगा कि वर्क डन में इलेक्ट्रिक फील्ड आ गया, सॉरी <laughs> वर्क डन में Gravitational Field आ गया, और अगर फिर से वर्क डन में अगर पोटेंशियल अगर आ जाए तो बोलेंगे वाह, एलएचएस क्या हो जाएगा, वर्क डन वर्क डन, तो आरएचएस भी बराबर कर देंगे, हेंस इन दोनों के बीच में रिलेशन चलाएगा। तो ढूंढो कि क्या वर्क डन पोटेंशियल से कोई रिश्ता नाता है क्या, ढूंढो ढूंढो, ढूंढने से तो सब कुछ मिलता है। <laughs> लिख लो इतना दूर, बताते हैं इसके आगे। चोरी चोरी मेरे हम सफर, चलो यहीं से लिखना चालू करते हैं, कोई बात नहीं। देखो सिंस हम लोग जानते हैं कि पोटेंशियल जब हम लोग पढ़े थे ना, ये होता था क्या, work done by the external agent per unit mass. What is potential at a point? Potential at a point कैसे डिफाइन होता है? मान लो इस पॉइंट पर पोटेंशियल डिफाइन करना, इसका क्या मतलब हुआ कि एक एक्सटर्नल आदमी बाहर से आएगा, इस मास को इन्फिनिटी से पकड़ कर करके यहां तक लाएगा, धीरे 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 धीरे, तो कितना वो टोटल काम करेगा, जितना वो एक्सटर्नल आदमी काम करेगा यहां से यहां तक, वही जाकर के यहां पर पोटेंशियल एनर्जी के रूप में क्या हो जाता है, स्टोर हो जाता है। सीखें एक्सटर्नल, बिल्कुल, इसलिए बोले पिछला लेक्चर बेटा देखा होना बहुत जरूरी है। अच्छा, जितना वर्क डन बाय एक्सटर्नल होता है ना वही बन जाता है क्या, पोटेंशियल एनर्जी, यानी ऐसा हो गया। अच्छा, अगर ये work done by external agent जो है बेटा, अगर थोड़ा सा वर्क डन करे, एकदम पता है मास बहुत ज्यादा दूर तक ना लाए कि टोटल हमें वर्क डन निकालना हो, नहीं, छोटा सा एकदम डी आर घस के, तो बताओ कि भैया कितना काम किए, तो कितना काम करेंगे, एकदम छोटा सा। अच्छा, अगर ये छोटा सा ही काम किए तो पोटेंशियल एनर्जी भी कितना इंक्रीमेंट होगा, छोटा सा, कितना होगा, छोटा सा वर्क डन करे तो छोटा सा पोटेंशियल एनर्जी इंक्रीज करेगा। अच्छा, तो पोटेंशियल एनर्जी छोटा सा इंक्रीज करेगा, पोटेंशियल कितना इंक्रीज करेगा, ये भी छोटा सा। भैया ये छोटा सा तो ये भी छोटा सा तो ये भी तो छोटा सा ही होगा, ये तो टोटल भी, तो टोटल वर्क डन, तो टोटल पोटेंशियल एनर्जी, ठीक। तो अगर मान लो बोले छोटा सा पोटेंशियल मतलब क्या हो जाएगा, छोटा सा work done by external agent per unit mass, तो पोटेंशियल एनर्जी भी छोटा सा इंक्रीज करेगा। हेंस यहां से इन दोनों को रिलेट करो, देखो क्या है, तो बोलेंगे डी वी इक्वल टू क्या हो गया, डी यू बटे एम, यानी कि small amount of potential energy हो जाएगा। देखो M into D V D V D V, equation number कौन सा लिख देते हैं, ये तो थ्री था, इसको लिख देते हैं इक्वेशन नंबर फोर हो गया। इंक्लूड कर लिए डेरिवेशन के अंदर ही ताकि पता चले कि कैसे लिख रहे हैं कि इंक्रीज इन पोटेंशियल एनर्जी क्या होगा, M into dV dV dV. पता चल गया कहां से आया, कहां से आया भैया, from the definition of potential से लेते आए। अच्छा, एक और चीज हमने पढ़ा है, क्या पढ़ा भाई, कि यहां देखो रफ वर्क में लिखता हूं, रफ वर्क में बहुत भयानक चीज हमने पढ़ाया पीछे कि वर्क डन बाय एक्सटर्नल जो होता है वो होता है डेल्टा यू। कॉपी के कवर के ऊपर मैंने लिखा है। और एक होता है कि work done by conservative force जो होगा, कंजर्वेटिव फोर्स क्या होता है हमें पता है कि ग्रेविटेशनल जो फोर्स होता है ना वो कैसा होता है, कंजर्वेटिव फोर्स होता है, ग्रेविटेशन पढ़ रहे हैं। तो वर्क डन बाय कंजर्वेटिव यानी work done by gravitational force, ये होता है माइनस डेल्टा किसके, यू के बराबर, माइनस डेल्टा यू के बराबर। तो इसको मैं कहीं भी यूज कर सकता हूं। मैंने बोला है बेटा कि ये दोनों मिला लो तो बारह से तेरह चैप्टर के अंदर छोटे छोटे चीज में जहां मन तहां जो है ना हम यूज करते रहते हैं इसको। तो कॉपी के कवर के ऊपर लिख लो अगर अभी तक नहीं लिखा है तो ये दोनों। तो वर्क डन का हमें ना जरूरत एक्चुअली पड़ने जा रहा है वर्क डन का, तो हम ढूंढ रहे हैं कि वर्क डन के अंदर कहीं पोटेंशियल आता है क्या। तो बोले हाँ भाई, वर्क डन बाय कंजर्वेटिव यानी work done by gravitational force में देखो पोटेंशियल एनर्जी तो आया, पोटेंशियल एनर्जी तो आया, तो टोटल वर्क डन कितना ग्रेविटेशनल फोर्स करेगा ना, तो टोटल कितना चेंज इन पोटेंशियल एनर्जी हो गया, ठीक है। अगर छोटा सा वर्क डन बाय ग्रेविटेशनल होगा तो, तो छोटा सा, तो लिखोगे कैसे, कैसे लिखोगे, तो बोले अगर छोटा सा work done by gravitational force हुआ ना तो ये इंक्रीमेंट मतलब जो भी माइनस है हटा दो, कितना इंक्रीमेंट होगा, कितना D U D U D U, पता चल गया ये लिखने का तरीका।
Work done by gravitational force होता है माइनस डेल्टा यू, टोटल है तो टोटल है तो बड़ा डेल्टा लगा हुआ है भैया, तनी को अगर काम करेंगे तो कितना होगा, तो तनी को इंक्रीमेंट हो गया माइनस डी यू। समझ में आ गया? तो हम इसको कर लेते हैं यूज कि small amount of work done, देखो कैसे लिखूंगा, since we know that, since we know that कि small amount of work done by gravitational जो फोर्स होता है, जिसको कि शॉर्ट में जी लिख देते हैं, अंडरस्टूड है ना, small amount of work done ये क्या होता है, minus D U D U D U होता है। और बोले भैया डी यू किसके बराबर है, एम डी वी के बराबर है, यानी ये हो गया एम इंटू क्या हो गया डी वी। कहां से सब्सटीट्यूट किया हमने, from equation, from equation number 4, ठीक है, कि small amount of work done by gravitational force कितना हो जाएगा, minus M into D V D V D V, this is equation number 5। तो ये बहुत अच्छे से ना हमें ट्रांसपेरेंट समझ में आना चाहिए। मैं फिर से एक बार रिपीट कर देता हूं क्या कि हम ये दोनों के बीच रिलेशन निकाल कैसे रहे हैं। एक बार वर्क डन लिखते हैं इस तरीके से सच that उसके अंदर Gravitational Field चला आए, और फिर से एक बार वर्क डन ही फॉर्मूला हम लिखेंगे जिसके अंदर ग्रेविटेशनल पोटेंशियल आ जाए। देखो कैसे, work done by gravitational F dot ये किए तो उसके अंदर क्या आ गया, फील्ड आ गया, small amount of work done, एक एक्सप्रेशन आ गया इक्वेशन नंबर 3 के अंदर। अच्छा, और उसके बाद हम देखें भाई पोटेंशियल का डेफिनेशन जो पढ़े ना पोटेंशियल वाला टॉपिक, उसी के डेफिनेशन से रिलेट करते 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 पिछला जो लेक्चर पढ़े पोटेंशियल, लेक्चर नंबर 7, पूरा लेक्चर नंबर 7 ही मैंने लिख दिया। उससे पता चला कि भाई वर्क डन बाय ग्रेविटेशनल में पोटेंशियल आ गया। तो बोले कि इक्वेशन नंबर 3 पीछे और इक्वेशन नंबर 5 दोनों को अगर रिलेट कर दें तो बड़ा जबरदस्त चीज हो जाएगा। देखते हैं कि क्या हो जाएगा। फ्रॉम इक्वेशन नंबर कौन सा, 3 एंड 4, सॉरी 3 एंड 5, 3 एंड 5। तो उधर क्या है देखो, m into E dot D R D R D R है उधर, देख लो ध्यान से कितना है, एम ई डॉट कितना डी आर। इधर small amount of work done L H S L H S देखो बराबर हो जाएगा, तो R H S R H S भी बराबर कर देंगे। आर एच एस में इधर है minus M into D V D V D V, यहाँ से एम एम चला गया, यानी कि ई डॉट डी आर जो हो जाएगा किसके बराबर हो जाएगा, माइनस डी वी के बराबर हो जाएगा। ये देखो यही है सबसे ब्रह्मास्त्र रिलेशन। मैक्सिमम सवाल जो है ना इसी से सॉल्व होता है। आ गया रिलेशन, यह है Gravitational Field, यह है ग्रेविटेशनल पोटेंशियल। अब रिलेशन तो आ गया, लेकिन इसमें कोई फीलिंग अभी समझ में नहीं आ रहा कि अरे भाई ठीक है E dot D R equal to minus D V हो जाएगा, तो इसका मतलब क्या हुआ भैया, इसका कोई मतलब मतलब है कि बस ऐसी फॉर्मूला है। अब सवाल बनाना चालू करें क्या? नहीं, <laughs> जब तक फिजिक्स से प्यार ना होना सवाल बना हाथ नहीं लगाना, ठीक है। सवाल तो बनाएंगे थोड़ा देर बाद। क्या है ये भाई, क्या है? तो ये हो गया पता है जनरल केस। क्या हो गया ये? General case. अब देखते हैं कि एक स्पेशल केस क्या है।
स्पेशल केस, तो स्पेशल केस बोलता है क्या कि व्हेन, देखो स्पेशल केस क्या है, व्हेन एंगल बिटवीन ये gravitational field and D R is कितना डिग्री पता है, जीरो डिग्री। कितना डिग्री हो, जीरो डिग्री। तब क्या होगा, वही केस जो इन जनरल हम डायग्राम में देख रहे हैं। Gravitational field किधर है, देखो जरा इधर, और डिस्प्लेसमेंट भी किधर है पार्टिकल का, इधर, ठीक। तो दोनों है सेम डायरेक्शन में, थीटा इक्वल टू कितना है, जीरो डिग्री। तो ऐसे केस में क्या होगा, तो बोले कि ठीक है भाई रख देते हैं। तो यहां से देखो क्या बनेगा, E D R cos of कितना, जीरो, इन दोनों के बीच में एंगल जीरो है, will be equal to minus D V D V D V, cos zero होता है वन, यानी E D R equal to minus D V, hence यहां से ई बराबर आ जाएगा कितना, माइनस डी वी बटे D R D R D R. ये हो गया सबसे पॉपुलर रिलेशन, इसको बोलते हैं। इससे सब कुछ यही है एक्चुअली, इसी में थीटा इक्वल टू जीरो कर दिए तो ये आ गया है ना। तो ये देखो चाहे ये देखो, तो रिलेशन क्या है Gravitational Field और ग्रेविटेशनल पोटेंशियल में कि E is equal to क्या, माइनस डी वी बटे D R D R D R D R. चलो कोई बात नहीं, अभी लिख लो, फिर इसका फीलिंग बताता हूं कि क्या इसका मतलब हुआ। आया तो ठीक है, तो हम क्या करें <laughs> बताता हूं कि क्या करना है। लिख लो, E equal to minus D V बटे D R D R D R. अच्छा, यहां पर देखते हैं, ये जो मेरे पास रिलेशन आया Gravitational Field और ग्रेविटेशनल पोटेंशियल के बीच में, जरा टुकड़ा में चलते हैं और पढ़ते हैं एक टर्म, उसको बोलते हैं potential gradient क्या होता है। तो फिजिक्स के अंदर ग्रेडियंट का मतलब होता है विथ रेस्पेक्ट टू डिस्टेंस, ये यूनिट्स एंड मेजरमेंट में ही बता दिए थे। रेट का मतलब बोले तो विथ रेस्पेक्ट टू टाइम, और ग्रेडियंट बोले विथ रेस्पेक्ट टू डिस्टेंस होता है। क्या इसका मतलब है ग्रेडियंट मतलब, जैसे मान लो मैं यहां पर बोल रहा हूं इतना तेज से, ठीक है, तो मेरा जो आवाज का इंटेंसिटी है वो क्या होगा, जैसे जैसे यहां से दूर कोई इंसान जाते जाएगा ना, तो उसका आवाज का इंटेंसिटी मेरे को, मतलब उसको क्या है, कम सुनाई देने लगेगा धीरे धीरे धीरे। भैया बहुत दूर चले जाएगा तो भाई मेरा आवाज उसको सुनाई ही नहीं देगा। इसका मतलब क्या बोलेंगे, इंटेंसिटी ऑफ माई आवाज, इंटेंसिटी ऑफ माई आवाज is decreasing with respect to distance, यानी विथ रेस्पेक्ट टू डिस्टेंस जैसे आगे जाते जाएगा जाते जाएगा आवाज का इंटेंसिटी क्या और कम होते जा रहा, कम होते जा रहा है। तो कोई भी चीज चेंज करे विथ रेस्पेक्ट टू डिस्टेंस तो भैया ग्रेडियंट लगा देना। यहां आवाज चेंज कर रहा था विथ रेस्पेक्ट टू डिस्टेंस, मतलब आवाज का इंटेंसिटी, तो इसको बोल देंगे पता है क्या, आवाज ग्रेडियंट, यानी आवाज is changing with respect to distance. <laughs> यहां क्या है, potential gradient, इसका मतलब क्या हो जाएगा, potential is changing with respect to distance. Gradient का मतलब है विथ रेस्पेक्ट टू डिस्टेंस है, यानी क्या यहां बोल दोगे कि पोटेंशियल बटे क्या हो जाएगा, देख लो जरा, डिस्टेंस हो जाएगा, सिंपल सा। अब पोटेंशियल का मतलब क्या है, डीवी डीवी डीवी, Potential का मतलब change in potential with respect to change in distance. D R D R distance जाते जाओ, पोटेंशियल चेंज करते जाएगा, तो उसको बोलता है potential gradient. पता चल गया ओ डीवी बटे डी आर एक नया चीज कहला गया। माइनस और ई क्या क्या मतलब हुआ, क्या मतलब हुआ भाई, लिख लो इसको, लिख लो potential gradient, बताता हूं potential gradient, ठीक है। इसी के अंदर मान लो बोले कि SI unit of potential gradient क्या होगा, तो बोले कि भाई देख लो जरा, ये है एक्चुअली क्या, v, v और बटे क्या है r, है ना, कुछ ऐसा dv बटे dr तो v बटे r, v का होता है जूल पर केजी और नीचे ये डिस्टेंस है यानी कि ये मीटर हो गया। तो देख लो अच्छे से सॉल्व कर करके जूल पर केजी और पर मीटर हो गया, यानी और ऐसे लिख दे तो जूल पर केजी बोल दो, पर मीटर बोल दो, हो जाएगा ऐसे, क्योंकि तो जूल पर केजी, केजी आ जाएगा नीचे, मीटर आ जाएगा नीचे, तो ऐसा हो गया। तो SI unit of potential gradient. एक और चीज बोलेंगे, पता है क्या potential gradient जो है वो कैसा क्वांटिटी होता है, तो बोले potential gradient is a कैसा क्वांटिटी पता है, वेक्टर क्वांटिटी। ये बहुत खतरनाक चीज है बेटा, ये अक्सर लोग स्किप कर देते हैं ना, उतना नहीं, ठीक है, ऊपरी ऊपरी ऐसे बोल देते हैं, लेकिन रियलिटी देखो अंदर जाओ तो समझ में आएगा। ये भी पता है कैसा है, v होता है स्केलर क्वांटिटी, इसका कोई डायरेक्शन वायरेक्शन नहीं होता पोटेंशियल का। पिछला लेक्चर में देखें पोटेंशियल जो भी है 5 जूल पर केजी माइनस 5 जूल पर केजी जो भी है भाई, उसका कोई डायरेक्शन नहीं होता है कि लेफ्ट साइड की right side, I cap J cap, कुछ नहीं, तो नो डायरेक्शन। लेकिन डीवी बटे डीआर जब करते हैं ना तो this becomes कैसा पता है, वेक्टर क्वांटिटी। इसका एक डायरेक्शन होता है एसोसिएटेड डीवी बटे डीआर का। बताता हूं कि देखो किधर होगा, बताता हूं किधर होगा, यहां से पता चलता है, ठीक है। तो ये देखो जरा, feeling of equal to minus dV बटे डी आर, यहीं से पता चलेगा कि भैया डायरेक्शन क्या इसका मतलब हो गया, कैसे वो वेक्टर क्वांटिटी है। देखो E equal to minus dV बटे डी आर का मतलब क्या होता है, E equal to minus dV बटे डी आर, तो बेसिकली इसको बोलेंगे या पढ़ेंगे कैसे, तो बोले कि gravitational field, gravitational field is in that direction, is in that direction in which potential जो हो रहा है, देखो चेंज हो रहा है, लेकिन कैसे, माइनस, माइनस का मतलब क्या होता है, घटना, और यहां प्लस रहता मतलब पोटेंशियल बढ़ रहा है, ठीक। तो हम लोग बोले कैसे, gravitational field is in that direction in which potential decreases with respect to distance. समझ में आया क्या बोले बेटा, है ना। तो देखो कैसे लिखेंगे, it means क्या बोले, it means that gravitational, gravitational field, field is in that direction, is in that direction in which, in which क्या बोलेंगे, potential decreases, potential decreases, decreases with distance.
with distance, यानी कि जिधर पोटेंशियल जो है ना ये डिक्रीज करेगा विथ रेस्पेक्ट टू डिस्टेंस, उधर ही होगा क्या, Gravitational Field का डायरेक्शन होगा। ये इसका सिग्निफिकेंस है। बताओ भाई डायग्राम में कैसे, देख लो जरा, देखो कैसे। ये बहुत बड़ा मास है, एक छोटा सा कोई मान लो कि हमने रख दिया टेस्ट मास यहां पर, ठीक है, ये टेस्ट मास है। हमें पता है कि देखो क्या है, Gravitational Field का डायरेक्शन किधर होगा, इधर होगा। क्यों? क्योंकि इस पर फोर्स इधर लगेगा, तो पता है जिधर फोर्स लगता है उधर ही फील्ड का डायरेक्शन होता है। तो डायरेक्शन ऑफ फील्ड तो पता चल गया कि ऐसे है। अब पोटेंशियल कैसा होता है भाई, बोले पोटेंशियल ना यहां पर जब रखोगे मास को कहां, एट इन्फिनिटी, तो देखो हमें पता है पोटेंशियल एट इन्फिनिटी कितना होता है बेटा, सोचो जीरो। पढ़ चुके हैं कि किसी एक मास के वजह से पोटेंशियल एक्चुअली होता कितना है, माइनस जी एम बटे आर. तो भैया यहां से लेकर के यहां तक एक्चुअली है कितना डिस्टेंस, तो बोले आर इक्वल टू इन्फिनिटी है यहां से यहां। अच्छा मान लो ये है मेरा पॉइंट पी, तो यहां से लेकर के यहां तक कितना डिस्टेंस है, बोल देते हैं लेट it be are. तो इस जगह का पोटेंशियल क्या हो जाएगा, तो ये हो जाएगा माइनस जी एम बटे आर, माइनस जी एम बटे आर नहीं होगा। इस मास की वजह से आर डिस्टेंस पर पोटेंशियल कितना होता है, माइनस जी एम बटे आर. आर डिस्टेंस है तो ये है भैया, बढ़ाते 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 आर इक्वल टू इन्फिनिटी, इसके रेंज से बाहर चले गए तो पोटेंशियल कितना हो जाएगा, जीरो, क्योंकि आर इन्फिनिटी रखोगे समथिंग बटे इन्फिनिटी स्वाहा, तो स्वाहा हो गया। अब सोचो इस डायरेक्शन में Gravitational Field है, अच्छा तो भाई इसी डायरेक्शन में पोटेंशियल का वैल्यू क्या हो रहा है, बढ़ रहा है कि घट रहा है? तो बोले यहां पर होता है जीरो, और जैसा ही ये नजदीक आना चालू होता है ये हो जाता है माइनस जी एम बटे आर का मतलब क्या हो गया, नेगेटिव हो गया। क्या हो गया बेटा, नेगेटिव हो गया। सोच करके बताओ कि यहां मेरे पास जीरो रुपया हो और जैसा ही नजदीक आना चालू हो ना तो मेरे पास नेगेटिव रुपया होना चालू हो जाए। नेगेटिव रुपया का मतलब क्या होता है, मेरा पास कर्जा स्टार्ट हो जाए। तो जैसे ही नजदीक आते जाए कर्जा बढ़ते जाएगा बढ़ते जाएगा बढ़ते जाएगा। अरे भाई ये तो नुकसान वाला बात है ना, ये तो कम वैल्यू बतला रहा है। <laughs> यानी कि पोटेंशियल जो है ना ये जैसी नजदीक आएगा हर जगह पर क्या होगा, नेगेटिव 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 नेगेटिव। लेकिन अगर ऊपर जाते जाओ तो ना, ऊपर जाते जाओ तो, तो ठीक है नेगेटिव नेगेटिव नेगेटिव, ऊपर जाकर के क्या हो जाता है, जीरो, यानी कि कर्जा खत्म। यानी सबसे ज्यादा पोटेंशियल का वैल्यू पता है कहां होता है, मैक्सिमम होता है एट इन्फिनिटी। तो ये जो पोटेंशियल का ये जीरो देख रहे हो ना, ये कैसा है, मैक्सिमम वैल्यू ऑफ पोटेंशियल होता है कहां, एट इन्फिनिटी। तो हम कह सकते हैं क्या, देखो जरा बहुत इंपॉर्टेंट चीज एक लिख रहा हूं कि इस साइड अगर जाओगे ना तो भी क्या होगा, पोटेंशियल क्या होते जाएगा, सोचो नेगेटिव से जीरो हो गया तो यानी इंक्रीज करता है, ठीक है। और अगर ऐसे अगर आओगे तो इस साइड पोटेंशियल क्या करेगा, डिक्रीज करेगा।
ऐसे जाओगे ऊपर पोटेंशियल इंक्रीजेस, ऐसे आओगे पोटेंशियल डिक्रीजेस। और ऐसे भी हमें समझ में आता है, मान लो इसको पृथ्वी ही मान लो, सिंपल सा पृथ्वी मान लिए। अगर पृथ्वी के मान लो यही सरफेस हो गया, यहां से एच हाइट अगर ऊपर जाओगे तो पोटेंशियल एनर्जी क्या होता है, बढ़ता है। भैया पोटेंशियल एनर्जी बढ़ने का मतलब क्या, पोटेंशियल बढ़ रहा है। लेकिन अगर ऊपर से नीचे आएगा पोटेंशियल एनर्जी घटता है, यानी कि समझो पोटेंशियल घटता है। तो कितना अच्छा फीलिंग एसोसिएट हुआ कि भाई पोटेंशियल जो है ना घटेगा कब, in the direction of gravitational field आओगे तो, तो in the direction of gravitational field आओगे पोटेंशियल एनर्जी डिक्रीज कर रहा है, देखो minus dv with respect to distance, खत्म कहानी, कहानी हो गया खत्म। पूरा बना लो बेटा, ये फीलिंग ऑफ फिजिक्स है, ये <laughs> जबरदस्त है, ठीक है, समझ में आया अच्छे से, ठीक है। अब जैसे बोले ना वेक्टर क्वांटिटी, वेक्टर क्वांटिटी, भाई potential gradient vector quantity dV बटे डीआर, डीवी बटे डीआर, तो भाई डीवी बटे डीआर का डायरेक्शन क्या होगा, तो डीवी बटे डीआर मतलब क्या है कि पोटेंशियल चेंज करे विथ रेस्पेक्ट टू डिस्टेंस, किस डायरेक्शन में, देखो सवाल उठ रहा है डायरेक्शन, पोटेंशियल चेंज करे विथ रेस्पेक्ट टू डिस्टेंस किस डायरेक्शन में, तो बोले भैया पोटेंशियल ना देखो डिक्रीज करता है with respect to distance, potential decrease करता है विथ रेस्पेक्ट टू डिस्टेंस किस डायरेक्शन में, तो बोले in the direction of gravitational field, in the direction of gravitational field, यानी एक डायरेक्शन एसोसिएटेड है उसके साथ कि पोटेंशियल कैसे चेंज करता है with respect to distance. I hope कि ये चीज क्लियर हुआ होगा ट्रांसपेरेंट तरीके से। चलो अब सवाल बनाते हैं बेटा, देखो है ना, टाइप वन बोलता फाइंड पोटेंशियल का डिफरेंस फाइंड आउट करो between two points when gravitational field is given. तो बोले मेरे पास जो रिलेशन आया हुआ ना, रिलेशन देखो क्या है, जो ब्रह्मास्त्र रिलेशन हो गया मेरे पास क्या, E dot D R D R D R equal to minus D V, ये रिलेशन आया था है ना, जनरल रिलेशन। तो इसको मैं ऐसे लिख देता हूँ, माइनस डी वी इधर लिख दो और ये लिख देते हैं क्या, E dot D R D R D R. अब होता क्या, टाइप वाइज का मतलब क्या हो गया, कभी ये Gravitational Field का वैल्यू दे देता है, बोलता है क्या बताओ ये पोटेंशियल का डिफरेंस क्या होगा, कभी हमसे क्या करेगा पोटेंशियल दे देगा तो फील्ड पूछ लेगा। यही इसी पर क्या ना टाइप वन टाइप टू टाइप थ्री सवाल बन जाता है, सिंपल सा। तो हम देखते हैं क्या यहां पर बोल रहा है, फील्ड दे दिया है तो बताओ कि ये potential difference होगा क्या, तो इसी में सब्सटीट्यूट करेंगे, ठीक है। सवाल देखते हैं, बड़ा मजेदार है, बहुत कॉन्सेप्ट सीखने के लिए मिलेगा यहाँ। देखो क्या गिवन है भाई, तो गिवन मेरे पास है Gravitational Field इक्वल टू है देखो two I cap minus three J cap in a region. अच्छा बोलता find potential difference between points A and B. तो सिखा चुके हैं पोटेंशियल, potential difference का मतलब क्या होता है ना, सीधा सीधी, सीधा सीधी मतलब जैसे बोलेंगे ना potential difference between Anil and Kumar, तो भैया हम लिख देंगे अनिल माइनस कुमार। जैसे अनिल पहले बोले तो अनिल, कुमार बाद में बोले तो कुमार, सीधा सीधी। Potential difference between points A and B, it means हमें निकालना है V A minus V B ही निकालना है कि क्या हो।
वहीं अगर हमसे पूछा कि change in potential between A and B, change in potential between A and B, तब चेंज का मतलब होता है कि भैया फाइनल माइनस इनिशियल। तो बिटवीन ए एंड बी बोलता तो मेरे लिए फाइनल माइनस इनिशियल कैलकुलेट करना होता। ठीक है, एकदम छोटा छोटा चीज है, इसमें सिली मिस्टेक जो है ना लाखों बच्चों बच्चे जो है एग्जाम में गलती करके आते हैं। ये संख्या हजारों में नहीं है, लाखों में है कि आंसर आ गया मान लो दो, पता चला माइनस दो होगा, बस ड्यू टू ये सब्ट्रैक्शन के वजह से। ठीक है, कैसे निकालें, तो बोले कि भाई minus D V equal to होता है कितना, देखो E dot D R D R D R, क्योंकि फील्ड देकर रखा है पोटेंशियल पूछता है तो फील्ड और पोटेंशियल के बीच में रिलेशन लगा दो, लगा दो भाई। अब देखो इधर छोटा सा D R D R D R है, इधर D V D V D V, तो यानी कि इंटीग्रेट करो तो इधर भी इंटीग्रेट करो, E dot D R D R D R D R D R यानी कि पोजीशन। तो बोले कहां से कहां तक, तो पोजीशन देखो वन कॉमा टू दे के रखा है, यानी बोले जब पॉइंट वन कॉमा टू है तो लेट पोटेंशियल होगा कितना, वी ए बोल देते हैं क्योंकि ए पॉइंट पर ही है, तो ए पॉइंट पर पोटेंशियल वी ए, जब चला गया पॉइंट कितना थ्री कॉमा फोर पर, तो लेट पोटेंशियल कितना हो गया, वी बी हो गया, कितना हो गया, वी बी हो गया। ठीक, एक और चीज बताता हूं, देखो जब भी मान लो कि डीवी है इसको इंटीग्रेट कर रहे हैं वी ए से लेकर करके वी बी तक, तो डीवी डीवी का इंटीग्रेशन कितना आएगा, वी, कहां से कहां तक, वी ए से वी बी तक। सब्सटीट्यूट करोगे इसमें तो ये हो जाएगा फाइनल और माइनस हो जाएगा इनिशियल, यानी वी बी माइनस कितना हो गया वी ए, यानी कि सिर्फ डीवी रहे ना तो ये इनिशियल से फाइनल, तो भैया मेरा आंसर क्या आएगा, देखो जरा सब्सटीट्यूट ही तो करेंगे तो फाइनल माइनस इनिशियल हो गया, वी बी माइनस वी ए। लेकिन जब माइनस लगा हुआ रहे और इसको इंटीग्रेट करना हो, देखो वी ए से वी बी तक, देखने से नहीं लग रहा कि बेटा जो ये आंसर है उसको जस्ट पलट दो, माइनस का मतलब क्या होता है, जस्ट पलट दो, वी बी माइनस वी है तो ये V A minus V B होगा। कैसे करके दिखा देता हूँ, माइनस ले लेंगे बाहर, D V D V D V, V A से वी बी तक, फिर देखो माइनस बाहर है, डी वी डी वी भी बन जाएगा, वी ए से वी बी तक, तो ये माइनस गया बाहर, सब्सटीट्यूट करो, ये V B minus V A, तो ये आ जाएगा, फिर माइनस अंदर डाल देंगे तो this becomes V A minus V B. ये देखो, यानी देखने से हमें समझ में आ रहा है कि भैया अगर सिर्फ डीवी हो तो वी बी माइनस वी ए, यानी फाइनल माइनस इनिशियल, और अगर माइनस लगा हुआ हो ना तो भाई आप उल्टा लिख दो, इनिशियल माइनस फाइनल देख लो, ऐसे आएगा एक दो तीन, चौथा लाइन में आंसर आएगा। तो भाई इसको दिमाग में एक ही बार बना लिए, बार बार उसको कर लेंगे क्योंकि हर बार माइनस आएगा <laughs> तो इधर से सब्सटीट्यूट करेंगे। ठीक है, छोटा छोटा चीज है लेकिन फिर भी तेज बनने के लिए सब करना पड़ता है। अच्छा, अब क्या करूं, हमें चाहिए क्या भैया, V A minus V B चाहिए। ठीक है, तो पता है माइनस लगा हुआ ना, तो ये एल एच एस में आएगा क्या, V A minus V B ही आएगा, सॉल्व करके क्या आएगा, V A minus V B आएगा सॉल्व करके। ये तो एल एच एस ठीक हो गया, यही चाहिए भी। ई डॉट डी आर, तो बोले ई कितना दे के रखा है, देखो जरा टू आई माइनस कितना है थ्री जे कैप डॉट, भैया ये डी आर तो दिया ही नहीं सवाल में, समस्या हो गया खड़ा। How to find D R गया, तो डी आर जब नहीं पता है तो ये अपने मन से जो है ना हमें लिखना पड़ता है। तो क्या लिखना पड़ता है, डी आर का वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो वो मैं ना आप लोग को अलग तरीका देखो सिखाता हूं। How to find D R vector. तो बोले कि एक काम करो, वेक्टर चैप्टर में जो पढ़े हैं ना वहां पर आ जाओ, ठीक। टू डी मोशन समझते हैं, थ्री डी में एक्सटेंड कर देंगे। ये एक्स एक्सिस, ये वाई एक्सिस। बोलते हैं लेट एक पॉइंट पी मान लेते हैं हम, एक वेरिएबल पॉइंट है, क्या है भाई एक्स कॉमा वाई, क्या है एक्स कॉमा वाई। तो इसका मतलब क्या हो गया कि ओरिजिन से ये चला एक्स इधर, फिर यहां से लेकर के यहां तक चला ये कितना वाई, तो पहुंच गया यहां पर। तो भैया वेक्टर में बताओ कि कहां से कहां पहुंचा, तो बोले ओरिजिन से डायरेक्ट चला, डायरेक्ट अगर ऐसे चलेगा पोजीशन वेक्टर क्या होता है, बस यहां ओरिजिन से बताओ कि कहां पर है ये, तो ठीक है ओरिजिन से देखें तो डायरेक्ट यहां है। इसी को इन जनरल रिप्रेजेंट क्या चीज से करते हैं, वेक्टर आर, पोजीशन वेक्टर है विथ रिस्पेक्ट टू ओरिजिन, देख लो ठीक है। तो भाई आर वेक्टर को लिखते कैसे हैं हम लोग, आर वेक्टर को लिखो कैसे, वेरिएबल है ना, तो लिखेंगे x i cap plus y कितना हो जाएगा जे कैप, तो this is x i cap plus y कितना हो जाएगा जे कैप, टू डी में। इसी में डायरेक्ट मैं समझाता हूं कि भैया ठीक है इतना बड़ा डिस्टेंस are हो गया ना, अगर मैं बोलूं कि एकदम तनी को एक्स चलते तो डी एक्स और तनी को वाई चलते डी वाई, तब ठीक है चल करके देख लो भाई, एकदम छोटा सा चलो डी एक्स, ये कितना हो गया डी एक्स, वाई में चलते हैं एकदम छोटा सा कितना डी वाई, तो भैया पोजीशन वेक्टर भी कितना हो जाएगा एकदम तनी को नहीं हो जाएगा डी आर बोल दो। <laughs> ठीक है, एक अलग तरीका होता है लिखने का, लेकिन कोई बात नहीं, हम ऐसे भी लिख सकते हैं। यानी कि अगर इसको तनी को लिखोगे ना, तनी को कितना डिस्प्लेसमेंट होगा, तो बोले तनी को एक्स में चल जाओ, तनी को वाई में चल जाओ, खत्म कहानी, d x i cap plus d y j cap. अच्छा ये तो समझ में आ गया कि भैया टू डी में ऐसे एक्सटेंड करेंगे। अगर हमें थ्री डी में लिखना हुआ तो, तो बोलेंगे डी आर बराबर, बोले तनी को एक्स में चलो, तनी को वाई में चलो, और तनी को क्या किधर चले जाओ जेड एक्सिस में। ये हो गया डी आर लिखने का तरीका, ठीक है। तो ये देगा नहीं सवाल में कि डी आर ये गिवन है, अपने मन से हमें क्या है ना चला करके लिखना होगा, जो वर्क एनर्जी पावर के अंदर भी मैंने बताया था कि कैसे ये लिखना है। हो गया। तो देखो हम लोग यहां पर क्या करते हैं, सब्सटीट्यूट। तो how to write D R D R D R, तो बोले देखो सिर्फ आई कैप जे कैप है ना, टू डी का ही बात हो रहा है भैया, तो हम लोग सिर्फ d x i cap plus d y j cap ही लिख देते हैं। अगर ये थ्री डी में रहे ना, मतलब i cap j cap k cap, तो भैया i cap j cap k cap उधर भी लिख देंगे, है ना।
ये हो गया, कहां से कहां तक, तो बोले वन कॉमा टू से लेकर थ्री कॉमा फोर तक। करो इंटीग्रेट, देखो क्या आएगा। अब ये डॉट प्रोडक्ट है, डॉट प्रोडक्ट क्या होता है, आई वाला आई वाला आई के साथ गुना होगा और जे वाला जे के साथ गुना होता है। तो I dot I क्या हो जाता है, वन, तो सीधे कोएफिशिएंट मल्टीप्लाई कर दो तो टू इंटू क्या हो जाएगा डी एक्स, तो ये इंटीग्रेट करेंगे तो ये हो जाएगा टू इंटू डी एक्स हो गया खत्म। उसके बाद जे डॉट जे वन, तो minus three into D Y, तो हो जाएगा minus three into D Y, पूरा हो गया इंटीग्रेशन। इंटीग्रेशन नहीं हुआ, ये दोनों भी मल्टीप्लाई हुआ, इंटीग्रेशन इसके बाद होगा। कहाँ से कहाँ तक, तो वन कॉमा टू से लेकर के थ्री कॉमा फोर तक। जिनको डायरेक्ट सिर्फ यहाँ gravitation अगर पढ़ रहे हो, ठीक है बेटा, इस चैनल पर आपको लगेगा ना कि क्या हो रहा है, तो ऐसा समझना कि मैं ये सेकेंड टाइम पढ़ा रहा हूँ, वर्क एनर्जी पावर में ऐसा सेम चीज मैंने पढ़ाया है, तो ये रिवीजन है बेसिकली, नया चीज नहीं पढ़ रहे हैं। तो देखो क्या करें, तो बोले देखो two D x minus three D Y, तो बोले भैया पहले इसका इंटीग्रेशन होगा टू डी एक्स का माइनस उसके बाद थ्री डी वाई का इंटीग्रेशन होगा। तो अभी क्या था ना, दोनों देखो एक साथ था, एक्स वाला वेरिएबल और वाई वाला, इसीलिए एक्स वाई एक साथ, एक्स वाई एक साथ। लेकिन अब क्या हुआ, जब हमने तोड़ दिया अलग अलग, तो इसमें सिर्फ एक्स वाला आ गया और इसमें सिर्फ वाई वाला है। तो सिर्फ एक्स का मतलब होता है कि d x d x d x, x कहां से कहां तक चेंज करेगा, तो बोले भैया एक्स चेंज करा वन से लेकर के देखो कहां थ्री, तो बोले एक्स चेंज किया वन से थ्री, भैया वाई कहां से चेंज किया, तो बोले टू से देखो फोर, तो ये हो गया टू से फोर। ऐसे सेपरेट होता है ये इंटरवल जो है ना, लिमिट्स, अपर लिमिट और लोअर लिमिट है। हेंस हम क्या करेंगे, तो बोले टू गया बाहर, इंटीग्रेशन हो जाएगा dx का वन से थ्री, माइनस थ्री गया बाहर, dy का इंटीग्रेशन हो जाएगा टू से लेकर के फोर तक। तो two into d x d x हो गया एक्स वन से three, minus three into d y d y हो गया वाई टू से लेकर के फोर तक। तो टू इंटू देखो कैसे सब्सटीट्यूट करोगे, थ्री माइनस हो जाएगा वन, माइनस थ्री इंटू ये हो जाएगा four minus two, hence two into तीन में से एक गया दो, माइनस तीन, चार में से दो गया दो, तो दो दूनी चार माइनस तीन दूनी छः, यानी आंसर कितना आएगा माइनस टू। और ये आ क्या रहा है, V A minus V B, potential है ना, तो इसका यूनिट हो जाएगा जूल पर के जी हो जाएगा। ये देखो जरा कैसे निकालते हैं पोटेंशियल का डिफरेंस बिटवीन टू पॉइंट्स। कब, जब हमारे पास Gravitational Field गिवन था वेक्टर फॉर्म में, और वो भी कैसे गिवन था वेक्टर फॉर्म में बेटा, देखो two i cap minus three j cap ना, कांस्टेंट कांस्टेंट ऐसा कुछ था, तो कैसे इंटीग्रेट किए तो हमें पता चल गया है, ठीक। यह टाइप वन। इसी में दूसरा टाइप, मतलब यही टाइप के अंदर ना दूसरा सवाल कराता हूं कि जब Gravitational Field ना देखो कितना गंदा तरीके से रहेगा और कैसे हम पोटेंशियल का डिफरेंस निकालेंगे, करके दिखाता हूं। ये देखो गिवन, देखो हमारे पास क्या है, फिर से Gravitational Field गिवन है, लेकिन गंदा तरीके से गिवन है, minus A x j cap, ध्यान देना x j cap plus y i cap है, in a region, find potential difference between points इतना एंड इतना, यानी अगेन वी ए माइनस क्या है वी बी, हमें निकालना है कि क्या होगा। ठीक है, कोई बात तो क्या करें, बोले minus D V equal to हो जाएगा E dot D R D R हो गया, दोनों तरफ कर दो इंटीग्रेट। बोले आर देखो कहाँ है, पॉइंट बोलेंगे वन कॉमा वन पर, तो लेट ए है तो पोटेंशियल बोलते हैं कितना है वी ए। जब चले गए बी पर टू कॉमा थ्री पॉइंट पर तो बताओ कि कितना हो गया, तो वी बी हो गया। अब सिखा चुके हैं माइनस लगता है तो ये initial minus final. L H S तो ठीक है भैया, V A minus V B हो गया। आर एच एस में क्या हाल है, ई ऐसे देखो वेरिएबल में कुछ है देखते हैं, तो minus A X J cap plus Y I cap dot D R. अब ये टू डी में है तो टू डी में ही लिखो, यानी कि डी आर कैसे लिखोगे, D X I cap plus D Y J cap हो गया भाई, खत्म। कहाँ से कहाँ तक, बोले वन कॉमा वन से लेकर के टू कॉमा थ्री तक लिख लो इतना दूर तक, फिर आगे सॉल्व करता हूँ। बस ध्यान देना है कि जे है पहले, हैबिट नहीं कि स्पीड में लिख देना X I cap Y J cap, जो हमारा आदत रहता है। तो क्या करें, माइनस ए ले लेते हैं बाहर, कांस्टेंट है। अब ये देखो कैसे होगा, तो बोले ये जे कैप है, बोले भैया जे कैप तो जे कैप के साथ गुना होता है डायरेक्ट ना डॉट प्रोडक्ट में, और आई वाला आई के साथ, तो बोले ये जे डॉट जे तो वन हो जाएगा, तो ये मल्टीप्लाई हो जाएगा कोएफिशिएंट्स कितना, देखो एक्स इंटू हो जाएगा डी वाई, हो गया खत्म, ठीक। उसके बाद वाई वाला इसके साथ, I dot I तो वन, तो कितना हो जाएगा प्लस वाई इंटू हो जाएगा मेरा डी एक्स। ये आ रहा है वन कॉमा वन से लेकर के टू कॉमा थ्री तक। अब जिनको वर्क पावर एनर्जी अच्छा से पढ़ा या रिवीजन किया हुआ है नोट्स अच्छे से, तो समझो तुरंत कैच कर रहे हो, कर लोगे कि क्या है <laughs> क्या है ये भाई, x into D Y plus Y into D X. ऐसा लगता है जैसे एक्स गया बाहर वाई को तोड़ो, फिर वाई गया बाहर एक्स को तोड़ो। क्या है ये, ये है differentiation of two multiple functions जब होता है तो क्या है ये, देखो जरा, जब भी d बटे d x u into v हो, मल्टीपल में कोई फंक्शन हो, उसको डिफरेंशिएट करना हो तो क्या करते हैं, u गया बाहर v को तोड़ो, तोड़ो मतलब डिफरेंशिएट करो, प्लस v गया बाहर u को तोड़ो, तोड़ दो भाई, तोड़ ही दो पूरा, ऐसा ये कहलाता है डिफरेंशिएशन। क्या कहलाता है, क्या कहलाता है ये, डिफरेंशिएशन। डिफरेंशिएशन क्या आवाज कर रही है, कोई नहीं, ठीक। ये बेटा क्या कहला, देखो डिफरेंशिएशन कहला गया, बहुत आसान है। इसी में से ना मैं ये देखो यहाँ नीचे dx है ना, dx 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 उड़ा दो, कट कर दो, देखो dx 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 नीचे से चला गया। हालांकि ऐसे काटना नहीं है, गलत है, <laughs> मन के अंदर काटा जाता है, ठीक। तो अगर काट देंगे तो बचेगा क्या, सिर्फ ये बचेगा। तो भैया सिर्फ जो वो बचेगा तो उसको कहते क्या है, तो बोले देखो जरा, अगर d, ध्यान से देखना, सिर्फ u इंटू we बचा तो ये कहलाएगा कि u इंटू देखो dv plus v into du। ये जो सिर्फ d होता है ना, इसको हम लोग बोलते हैं क्या, डिफरेंशियल कहला कहते हैं। क्या कहते हैं, डिफरेंशियल्स, डिफरेंशियल्स। तो ये है डिफरेंशिएशन जब विथ रेस्पेक्ट टू एक्स ऐसे लिखा हो, और ये सिर्फ हो तो इतना, यानी कि मतलब क्या, सिर्फ देखो सिर्फ dx हो, dx मतलब क्या होता है, x का छोटा सा टुकड़ा zero point zero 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 बहुत जीरो, फिर बाद में वन, तो ये छोटा सा उसको बोलते हैं डिफरेंशियल इन x, है ना। अच्छा, यहीं पर मैं क्या करता हूं, ये u v के जगह पर लगाता हूं बेटा, देखो x इंटू वाई, दो वेरिएबल, तब क्या होगा, तो देखो वही चीज मल्टीपल है, u गया बाहर v को तोड़ो, v गया बाहर u को तोड़ो, तो बोले भैया देखो x गया बाहर y को तोड़ो, तोड़ो मतलब डिफरेंशियल लिखो चाहे डिफरेंशिएशन लिखो, प्लस अब y गया बाहर तो x को तोड़ो। गौर करो यही चीज दिख रहा है लिखा हुआ पीछे, x into D Y plus y into d x. तो जब भी ऐसा नजर आए तो उसके जगह पर हम ये लिख देंगे क्या, d into x y. D मतलब डिफरेंशियल है, ठीक है। तो इसके जगह पर हम लोग लिख क्या सकते हैं, तो बोले माइनस ए, ये हो क्या जाएगा पूरा हट करके d इंटू क्या हो जाएगा एक्स वाई, कहां से कहां तक, वन कॉमा वन से लेकर के टू कॉमा थ्री तक। अब यह है इंटीग्रेशन, यह है डिफरेंशियल। तो इंटीग्रेशन मतलब होता है जोड़ना और डिफरेंशियल मतलब होता है तोड़ना। तो भैया ये दोनों क्या हो जाएगा, एक दूसरे का इन्वर्स प्रोसेस होता है। जोड़ना और तोड़ना एक दूसरे का क्या है, इन्वर्स प्रोसेस होता है। तो इन्वर्स प्रोसेस का मतलब क्या हो गया, मतलब कहने मतलब एक है एक्स, क्या है, एक है एक्स, एक है माइनस वन, एक्स के पार कितना माइनस वन, एक है प्लस वन, एक है माइनस वन, भैया उल्टा एक दूसरे का इन्वर्स, तो दोनों क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, कहानी खत्म। ये बन जाएगा क्या मेरा वन, नहीं बनेगा। देखो जरा x इंटू एक्स के पावर माइनस वन क्या होगा, x इंटू वन के पावर एक्स, कट गया तो आंसर क्या बचा वन, यानी ये दोनों खत्म हो जाएगा, समझो कि बचा वन। यही मैं कह रहा हूं कि इन्वर्स का मतलब क्या होता है, ठीक है। तो ये इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन दोनों हो जाता है खत्म, तो बचेगा क्या, बचेगा सिर्फ क्या, एक्स वाई बच जाता है, लेकिन ये लिमिट्स रह जाएगा कि कहां से कहां तक। सिर्फ ये प्रोसेस को खत्म कर दिया इंटीग्रेशन डिफरेंशिएशन, भैया लिमिट्स तो रह ही जाएगा कि कहां से लेकर के कहां तक, क्योंकि एक्स वाई वेरिएबल बचा हुआ है। तो देखो बड़ा जबरदस्त कॉन्सेप्ट आता है माइनस ए, तो सबसे पहले एक्स वाई की जगह पे रखो टू इंटू थ्री, तो एक्स है टू वाई है थ्री, तो ये हो जाएगा टू इंटू थ्री रख दिया, माइनस अब वन वन रखो तो वन इंटू वन, आंसर कितना आएगा, तो तीन दूनी छः माइनस एक यानी कि पाँच, यानी माइनस फाइव ए आ जाएगा joule per K G. This is V A minus V B. बहुत ही बेहतरीन सवाल है ये, बहुत ही बेहतरीन सवाल है ये। V A minus V B कितना हो जाएगा, minus five A joule per K G. तो समझ में आ रहा है कि अच्छा अच्छा ऐसे सवाल हम लोग बनाते कैसे हैं जब Gravitational Field गिवन और potential difference हमसे पूछा हो between two points, minus D V equal to ऐसे लगा देते हैं। अच्छा नेक्स्ट आते हैं टाइप टू पर। देखो ये क्या है, ये बोलता है कि potential difference between two point मत निकालो, find potential at a point, एक ही पॉइंट पर पोटेंशियल निकालो व्हेन ई इज गिवन। तो इसका मतलब क्या होता है, तो कॉन्सेप्ट याद करो लेक्चर नंबर सेवन, जब भी बोले ना पोटेंशियल एट ए पॉइंट, तो इसका मतलब अंडरस्टूड है कि एक पॉइंट एक्चुअली कहां ये लिया हुआ रहता है, जिसकी बात ये करता नहीं है, ये इंफिनिटी पर लिया हुआ रहता है। एक पोजीशन कहां होता है बेटा, इंफिनिटी पर, क्योंकि इंफिनिटी पर पोटेंशियल जीरो होता है, डिफॉल्ट है, क्योंकि पोटेंशियल एट ए पॉइंट ना वो डिफाइन होता ही नहीं है, लेकिन हम लोग जबरदस्ती उसको डिफाइन करते हैं, होता नहीं है डिफाइन, हमेशा पोटेंशियल का डिफरेंस डिफाइंड होगा हमेशा। तो बोलेगा ना पोटेंशियल एट ए पॉइंट, तो दो पॉइंट हो गया ना, एक इंफिनिटी है जो <laughs> उसके बारे में बोलते नहीं हो, छुपा रुस्तम हो तुम। तो देखो कैसे निकालेंगे, बोलता क्या, the gravitational field in a region is given as E equal to, कैसे गिवन है, वेक्टर ई इक्वल टू है ए बटे X Q into I cap, ये दे दिया। बोलता find the potential at a point in the given region, इस रीजन में पोटेंशियल निकालो एट ए पॉइंट। तो बोलते हैं let the point be P, let the point be P in that region, उस रीजन में एक पॉइंट मान लेते हैं P, let the point be P in that region and potential, and potential at point P, at point P be क्या बोल दोगे, वीपी बोल देते हैं। तो एक पॉइंट मेरा डिफॉल्ट होता है कि लेट एट कहां, लेट एट इंफिनिटी, कहां पर, इंफिनिटी पर, let at infinity potential be, potential be कितना, जीरो। हालांकि इसको लेट नहीं बोलते हैं, सिंपल सा बेटा बोलेंगे ना, since we know that at infinity potential is zero, एक पॉइंट ना लेट मत बोलो, वो डायरेक्ट लिख दो since, since at infinity potential is zero. हम लोग जानते हैं भैया पोटेंशियल जीरो होता है, बिल्कुल यहाँ लेट उट करने की जरूरत नहीं है। तो दो पॉइंट तो डिफॉल्ट चलाया, at R equal to infinity, यानी इस लाइन का कहने का मतलब क्या हो गया कि जब आर इक्वल टू इन्फिनिटी होगा उस जगह का पोटेंशियल कितना हो जाएगा, जीरो। और जब मान लो कि एट आर इक्वल टू कुछ आर कहीं है कोई पॉइंट पी पर, तो उस जगह का पोटेंशियल क्या हमने ले लिया, we equal to क्या ले लिया, वीपी ले लिया। यही कहने का मतलब हो गया। तो कैसे निकाला जाए, कैसे निकाला जाए, सॉल्व कैसे करोगे भाई? ठीक है, कॉन्सेप्ट समझ में आ रहा है।
इसका एक छोटा सा डायग्राम बना दो, देखो जरा डायग्राम भी बना देता हूँ भाई, पूरे फीलिंग ले लो। ये मास एम है, यहाँ है देखो जरा क्या, यहाँ से लेकर के यहाँ तक आर इक्वल टू है इन्फिनिटी, तो जैसे इन्फिनिटी बोल देंगे तो यहाँ का पोटेंशियल क्या हो जाएगा, zero, V potential at infinity zero. लेकिन किसको एक पॉइंट पी अगर बोल देते हैं जो कि कोई डिस्टेंस है आर इक्वल टू आर इस मास से, तो यहाँ का पोटेंशियल क्या ले रहे हैं, तो वही बोले लेट यहाँ का जो पोटेंशियल है वो है क्या, वी पी। तो हमें बोला है कि बताओ कि इस पॉइंट का पोटेंशियल क्या होगा इस रीजन में। तो पोटेंशियल का डिफरेंस आ गया, एक है इन्फिनिटी एक है आर, एक है इन्फिनिटी एक है आर। निकालते हैं Gravitational Field ऐसा गिवन है, तो हम लोग क्या जानते हैं कि भाई सिंस इन दोनों के बीच में जो रिलेशन होता है वो होता है minus d V equal to कितना होता है, E dot D R D R D R, E dot D R D R D R. अच्छा भाई दोनों तरफ कर दो इंटीग्रेट, देखो कैसे लिखेंगे, आर इक्वल टू इन्फिनिटी पर पोटेंशियल कितना होगा, जीरो, और जब हम आर इक्वल टू आर पर चले आए चले आए तो पोटेंशियल कितना हो गया, let it be V P, हमें यही वी पी चाहिए, खत्म, हमें यही वी पी चाहिए। तो कैसे निकाला जाए, तो देखो इसको सिखा चुके हैं कैसे, माइनस लगा हुआ है ना, तो ये हो जाएगा जीरो माइनस वी पी, चलेगा, तो ये हो जाएगा जीरो माइनस वी पी हो जाएगा, जैसे V A minus V P होता था ना, उल्टा सब्सटीट्यूट करो। ई, ई कितना है, ई है मेरा गिवन ए बटे एक्स क्यू आई कैप, देखना ए बटे एक्स क्यू आई कैप हो गया, this is gravitational field dot D R. तो हमें पता है भैया D R D X I cap plus D Y J cap सब होता है। चलो एक ना तीनों लिख करके दिखा देता हूँ, सर आप दो ही को लिखते हो बार बार, नहीं मैं तीनों लिख देता हूँ, एक्चुअली हमेशा हमें तीनों लिखना चाहिए सटीक। लेकिन पता है कि आई वाला मल्टीप्लाई किसके साथ होगा, आई के साथ होगा, तो ये कोएफिशिएंट दोनों तो मल्टीप्लाई हो जाएगा। भैया इसमें जे वाला कोएफिशिएंट है क्या, जीरो, तो वो उसके साथ मल्टीप्लाई क्यों होकर क्या हो जाएगा, जीरो। फिर के कैप का कोएफिशिएंट क्या है, जीरो, तो जीरो उससे मल्टीप्लाई होगा फिर क्या हो जाएगा, जीरो। यानी कि ना अगर ये एक हो लिखा हो तो इसको एक ही लिखो, दो से बाकी हमें मतलब नहीं है, जीरो हो जाएगा। तो कहाँ से कहाँ करेंगे, तो इन्फिनिटी से लेकर के कहाँ तक, आर तक। तो ये देखो आ जाएगा minus V P equal to, ध्यान से देखना इतना इतना मल्टीप्लाई हो रहा है तो सिर्फ क्या बनेगा, ए बटे एक्स क्यू आई इंटू कितना हो जाएगा ये डी एक्स, कहाँ से कहाँ तक, इन्फिनिटी से लेकर के आर तक। अब ये ए तो कांस्टेंट है तो ये तो चला गया बाहर, ए बाहर चला गया, x to the power three ऊपर जाएगा तो कितना हो जाएगा माइनस थ्री, और ये इन्फिनिटी से लेकर करके आर तक x to the power minus three का इंटीग्रेशन बताओ कि क्या होगा भाई। तो ए गया बाहर, तो साइड में कहीं देखो लिख दूं, यहां देख लो बेटा जरा, x to the power minus three d x का इंटीग्रेशन लिख लेते हैं साइड में। तो x to the power n का कितना होता है, x to the power n plus one भागा एन प्लस वन, ऊपर हो जाएगा एक्स के पावर कितना माइनस टू, नीचे भी हो जाएगा माइनस टू, यानी एक माइनस तो बाहर आ गया, वन बटे टू तो ठीक है, एक्स के पावर माइनस टू तो नीचे आ जाएगा कितना हो जाएगा एक्स का स्क्वायर।
ठीक है, एक को माइनस लगा दो, पता है एक माइनस कहीं सामने लिख दिए, टू नीचे है, एक्स टू पर माइनस टू नीचे आ जाएगा, एक्स टू पर टू बन जाएगा, यानी इसका इंटीग्रेशन बेसिकली ये होने जा रहा है माइनस वन बटे टू एक्स स्क्वायर। तो लिख देते हैं देखो इसका यहाँ माइनस वन बटे टू एक्स स्क्वायर होगा, कहाँ से कहाँ तक, इन्फिनिटी से आर, और इधर एल एच एस में है क्या, minus V P V P V P है, तो देखो एक माइनस एक माइनस ये क्या हो जाएगा, कैंसिल आउट हो गया, तो बचेगा सिर्फ direct potential at point P A बटे टू जो है वो ले लेते हैं बाहर, तो यहां पर बच क्या रहा मेरे पास, सिर्फ वन बटे एक्स स्क्वायर इन्फिनिटी से लेकर के आर तक। हेंस ए बटे टू ठीक है, सबसे पहले ये हो जाएगा वन बटे आर स्क्वायर माइनस कितना हो जाएगा वन बटे इन्फिनिटी, तो वन बटे देखो इन्फिनिटी का होल स्क्वायर है बेसिकली, इन्फिनिटी रखें तो भाई वन बटे इन्फिनिटी का होल स्क्वायर क्या होगा, वन बटे इन्फिनिटी, तो ये कहानी खत्म हो जाएगा जीरो, यानी ये आ जाएगा ए बटे two R, sorry two R square, और ये हो गया क्या, potential in that region, potential in that region, कि उस रीजन में अगर हमसे पोटेंशियल पूछेगा तो होगा क्या। समझ में आ गया कैसे इंटीग्रेट हम लोग करके लाते हैं। और पोटेंशियल देखो क्या है कि वेक्टर क्वांटिटी नहीं है भाई, वेक्टर क्वांटिटी नहीं, एक स्केलर है बस, इसमें कोई डायरेक्शन वायरेक्शन नहीं होगा कि I cap J cap K cap, नहीं, इसमें कोई मतलब नहीं उससे। तो सेम ही स्टेप्स लगा करके सॉल्व किया जाता है, find the potential at a point in the given region. हो गया खत्म। अब ये हो गया टाइप टू बेटा, ठीक है। सवाल देखो बहुत बनते हैं, बस वैल्यू अलग अलग करके बनाते जाओ। टाइप थ्री देखते हैं। अब आता है कि अभी तक पोटेंशियल पोटेंशियल निकाल रहे थे, अब बोलता है कि फाइंड ई, Gravitational Field निकालो when we is given. तो बोले कि भाई इन जनरल मेरे पास जो है देखो जरा minus D V equal to है क्या, E dot D R D R D R. तो ये कैसे बनता है ना, ये केस बनता है पता है कब, स्पेशल केस है कि इफ थीटा इक्वल टू कितना डिग्री हो, जीरो डिग्री हो इधर तब, तो ये हो जाएगा minus D V equal to E D R cos of zero, cos of zero. यहां से पता चलता है क्या, ई बराबर आ जाता है देखो माइनस डी वी बटे D R D R D R. तो जो स्पेशल केस हम लोग किए ना, जो स्पेशल केस किए बेटा उस पर बेस्ड होता है ये। गजब का इंपॉर्टेंट चीज है, गजब का इंपॉर्टेंट है, मतलब सवाल पूछेगा ही पूछेगा, कोई उपाय नहीं है, <laughs> पूछना ही है। ई निकालो, ई फाइंड आउट करो जब we given है। अच्छा we given रहेगा, वाह, तो ऐसा लग रहा है कि अच्छा वी बता दो क्या है, उसको डिफ्रेंशिएट कर देंगे with respect to R, E निकल जाएगा, कोई दिक्कत ही नहीं है। लेकिन समस्या है क्या, ये है मेरा वेक्टर क्वांटिटी और ये जो वी होता है वो कैसा होता है, स्केलर क्वांटिटी होता है। तो पता चल गया कि जब we given होगा ना तो ये स्केलर है, यानी कोई आई कैप जे कैप नहीं रहेगा कुछ गिवन क्वेश्चन के अंदर, लेकिन जो आंसर आएगा ना वो वेक्टर क्वांटिटी है भाई, तो वो I cap J cap K cap में आंसर आना चाहिए, ठीक है। तो Gravitational Field क्या है, तो it is the negative of, क्या बोल दोगे, potential gradient है, यानी v को डिफरेंशिएट करो, डिफरेंशिएशन है, डिफरेंशिएशन। देखो टाइप कैसे बदलता है, यानी कि ये जो टाइप थ्री है ना, इसी के अंदर केस बेटा कैसे बदलेगा, केस टाइप नहीं बदलेगा, केस। केस वन देखते हैं, when v is a function of single variable, तो मेरे पास आया हुआ है E equal to minus D V बटे क्या है, D R D R D R. अब ये दो तरीका से होता है, यहां पर पोटेंशियल जो है ना, पोटेंशियल कैसा हो, फंक्शन ऑफ सिंगल वेरिएबल हो। सिंगल वेरिएबल का मतलब क्या हुआ कि इफ v जो है ना डिपेंड कर रहा हो बेटा, सिर्फ x पर डिपेंड कर रहा हो, सिंगल वेरिएबल। सिंगल वेरिएबल का मतलब मान लो कि v इक्वल टू हो, पता है क्या, फोर एक्स स्क्वायर हो, अभी सवाल सॉल्व करेंगे, क्या हो, फोर एक्स स्क्वायर हो, या v इक्वल टू मान लो कि वाई क्यूब हो, या v इक्वल टू मान लो z to the power seven हो, ऐसा कुछ कि सिर्फ y पर डिपेंड करे, सिर्फ z पर डिपेंड करे, तब तो जब सिंगल वेरिएबल पर डिपेंड करेगा तो कैसे निकालोगे Gravitational Field? तो बोले भाई अगर ये सिर्फ x पर डिपेंड करेगा तो देखो क्या हो जाएगा, v किसका फंक्शन है, सिर्फ x पर डिपेंड कर रहा है, यानी कि x स्क्वायर हो, तो टेंशन ही नहीं है, सिर्फ x स्क्वायर होगा तो डायरेक्ट उसको क्या करेंगे, डिफरेंशिएट कर देंगे, विथ रेस्पेक्ट टू x कर देंगे। हम लोग जानते हैं क्या बेटा कि अगर मान लो ये फंक्शन ऑफ x होगा तो क्या उसको x के रेस्पेक्ट डिफरेंशिएट कर दो, y है तो y के रेस्पेक्ट में कर दो, सिंपल ये है क्या, ये तो पोजीशन ही है, है ना, डिस्प्लेसमेंट ही तो है, ठीक। तो बोलेंगे क्या, अगर वो x का फंक्शन होगा ना तो डायरेक्ट क्या करेंगे, माइनस डी वी बटे डी एक्स कर देंगे। या अगर v फंक्शन ऑफ अगर y हो जाए तो Gravitational Field हो जाएगा कैसे, सिंपल सा डिफरेंशिएशन यूज कर लो, माइनस डी वी बटे डी वाई कर लो, जैसे वाई क्यू है तो कोई दिक्कत नहीं है। और इफ अगर v फंक्शन ऑफ अगर z हो जाए, z, तो E बराबर क्या हो जाएगा, तो माइनस डी वी बटे डी जेड बोल दो। या नहीं बोलेंगे क्या, अगर if v is a function of single variable ना, तो पता है क्या, देन डिफरेंशिएशन इज यूज्ड। क्या यूज करते हैं, डिफरेंशिएशन इज यूज्ड। इसका फीलिंग भी बताऊंगा अभी, फीलिंग बताऊंगा ना तब मजा आएगा। डिफरेंशिएशन इज यूज्ड, देखो डिफरेंशिएशन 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 जो हम लोग जानते हैं वही यूज करो भैया, Gravitational Field निकल जाता है खटाक से। ठीक है, ठीक है। अभी सिंगल वेरिएबल में वो एग्जांपल नहीं बता रहा हूं, एक और आने दो तब बताता हूं कि क्या है, ठीक। तब इसका फीलिंग बताऊं बेटा, फीलिंग के लिए रुकना थोड़ा थोड़ा सा भी मैथमेटिकल चलो, सिंपल सा। हाँ, ये है कि जब एक सिंगल वेरिएबल का फंक्शन होगा तो बताओ कि क्या Gravitational Field होगा। अच्छा, इस पर जरा एक सवाल कर लें, देखो क्या है, given v equal to four x square, क्या है भाई फोर एक्स स्क्वायर, तो यहां पर क्या है v is a function of सिर्फ x है, सिंगल वेरिएबल है। सिंगल वेरिएबल होता है तो भाई कोई दिक्कत ही नहीं है। बोलता है find gravitational field at point two three four in that region. तो बोले अच्छा सिंगल वेरिएबल है तो, तो Gravitational Field होगा क्या, बोले भैया माइनस डी वी बटे क्या हो जाएगा डी एक्स। देख लो क्यों, क्योंकि ये एक्स का फंक्शन है तो एक्स के रेस्पेक्ट डिफरेंशिएट कर दिया, खत्म। निकालो देखो माइनस डी बटे डी एक्स, we कितना है फोर एक्स स्क्वायर है, ठीक है, तो माइनस फोर तो गया कांस्टेंट बाहर, डी बटे डी एक्स हो जाएगा एक्स स्क्वायर का, तो ये माइनस फोर एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन कितना हो जाता है टू एक्स, यानी ये आ जाएगा माइनस एट एक्स आ गया, कितना आ गया माइनस एट एक्स आ गया। तो ये Gravitational Field आया है हमारा। हमसे क्या बोला कि भैया Gravitational Field निकालो एट पॉइंट टू थ्री फोर, यानी Gravitational Field ये तो वेरिएबल में आया, लेकिन आप निकालिए एट, ये लाइन का डंटी का मतलब होता है एट, एट टू थ्री फोर, तो बोलेंगे जो वेरिएबल है तो उसमें क्या है माइनस एट एक्स है, तो हमको x इक्वल टू कहां पर चाहिए टू पर चाहिए, तो x इक्वल टू टू रख दिए यहाँ। देखो अगर इसमें एट एक्स वाई जेड अगर कुछ होता तो वाई भी रख देते थ्री, जेड रख देते फोर, ऐसा कुछ, लेकिन सिंगल वेरिएबल है तो टेंशन ही नहीं है, बस एक्स है तो एक्स पर वो रख दिए, यानी माइनस आठ दूनी कितना आ जाएगा सोलह आ जाएगा, क्या आ जाएगा सोलह आ जाएगा। और Gravitational Field हम लोग जानते हैं होता है फोर्स पर यूनिट मास, यानी कि न्यूटन पर केजी। क्या यूनिट होगा न्यूटन पर केजी, तो इसको रख देंगे न्यूटन पर केजी हो गया। यूनिट भी लिखना बहुत जरूरी है कि भाई आया तो आंसर क्या आया <laughs> ऐसे। तो सिंगल वेरिएबल है भैया तो सिंपल सा डिफरेंशिएशन कर दिए। मजा तब आता है जब भी फंक्शन ऑफ मल्टीपल वेरिएबल है, तब मैथमेटिक्स काम नहीं चलता, थोड़ा सा विजुअलाइजेशन हमारे सामने होना चाहिए। है क्या विजुअलाइजेशन होना चाहिए वो देखो जरा। इफ भी जो है ना ऐसा हो कि भाई मान लो, देखो मल्टीपल वेरिएबल का मतलब क्या हो सकता है कि भाई एक्स वाई जेड, मतलब तीनों चीज पर डिपेंड कर रहा हो, बेसिकली एक्स वाई जेड पर डिपेंड कर रहा हो। हो क्या क्या सकता है, तो हो सकता है या तो दो मल्टीपल वेरिएबल यानी एक्स वाई का फंक्शन हो, और बोल दो कि वाई जेड का फंक्शन हो, और बोल दो तो एक्स जेड का फंक्शन हो, मतलब कुछ भी हो सकता है। और बोल दो एक्स वाई जेड का भी फंक्शन हो सकता है, यानी कि दो तीन वेरिएबल पर ऐसे डिपेंड कर सकता है, या दो वेरिएबल, एक से ज़्यादा वेरिएबल पर डिपेंड करे तब कैसे निकालोगे भैया Gravitational Field, तब बोलेंगे समस्या उत्पन्न हुई। <laughs> तब देखो कैसे निकालेंगे। सिंस जो Gravitational Field होता है बेटा, ठीक है, ये होता है कैसा, एक वेक्टर क्वांटिटी होता है। क्या होता है ये वेक्टर क्वांटिटी होता है। तो वेक्टर क्वांटिटी लिखोगे कैसे, लिखेंगे E X I cap, E Y J cap plus E Z K cap, E Z K cap. हमने देखा था एक डायग्राम, क्या देखा था कि अगर कोई मास एम यहां है, यहां पर याद करो पोटेंशियल इन्फिनिटी पर होता था जीरो और यहां पर पोटेंशियल होता था नेगेटिव। तो हम बोलते थे ना कि इस डायरेक्शन में देखो क्या होता है, Gravitational Field होता है। ध्यान से समझना, इस डायरेक्शन में Gravitational Field होता है, और जिस डायरेक्शन में Gravitational Field होता है ना, उसी डायरेक्शन में पोटेंशियल क्या होता है, तो बोले भैया डिक्रीज करता है, पोटेंशियल डिक्रीज करता है विथ रेस्पेक्ट टू डिस्टेंस। मान लो कि ये वाई एक्सिस है, क्या है ये वाला बेटा, वाई एक्सिस है, तो हम लोग कह सकते हैं कि भाई वाई एक्सिस में देखो, ध्यान से देखो, वाई एक्सिस में पोटेंशियल ऐसे ऐसे कर करके हो क्या रहा है, डिक्रीज कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है, डिक्रीज कर रहा है, यानी potential is changing, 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 dv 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 with respect to dy dy dy, क्योंकि ये वाई एक्सिस है पूरा, है ना। तो वाई एक्सिस के अंदर कैसे बोलोगे dy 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 distance के साथ potential dv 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 क्या हो रहा है, चेंज हो रहा है, चेंज हो रहा है। तो ये सिर्फ वाई एक्सिस की हम बात कर रहे हैं। तो Gravitational Field वेक्टर क्वांटिटी में होता है। वेक्टर क्वांटिटी का मतलब होता है कि इसका कंपोनेंट किधर किधर होगा, एक्स में भी होगा, वाई में भी होगा और जेड में भी होगा। तो बोले कि Gravitational Field का जो तीन कंपोनेंट है, ई एक्स, ई वाई और ई जेड, तो बोले ये जो ई वाई जो कंपोनेंट, इसका जो कुछ पार्ट है, ये टोटल Gravitational Field का जो कुछ पार्ट है वाई एक्सिस में, तो वो कहलाएगा क्या, ई वाई। तो इस डायरेक्शन में बताओ कि पोटेंशियल कैसे चेंज हो रहा है विथ रेस्पेक्ट टू डिस्टेंस। बात समझ में आई है ना। तो पोटेंशियल यहां पर क्या बेटा, तीन वेरिएबल पर डिपेंड कर रहा है, एक्स पे भी, वाई पे भी, जेड पे भी। ठीक है भाई, तुम तीन जगह पर डिपेंड करो, कोई बात नहीं, लेकिन मेरे को सिर्फ बताओ कि Gravitational Field in Y direction कैसे निकालेंगे, Gravitational field in Y direction कैसे निकालेंगे। और Gravitational Field वगैरह निकालने का जो तरीका होता है वो होता है माइनस डी वी बटे D R D R D R D R. तुम तीन चीज पर डिपेंड कर रहे हो, किस पे, एक्स वाई जेड तीनों पर डिपेंड कर रहे हो। हमें सिर्फ बताओ कि वाई एक्सिस में क्या इसे चेंज कर रहा है। <laughs> Gravitational Field जो वाई में है, तो कैसे ये पोटेंशियल चेंज करेगा विथ रेस्पेक्ट टू डिस्टेंस। अच्छा, ये क्या था ना, अभी तक थोड़ा सा मैथमेटिक्स और थोड़ा सा फिजिक्स की बात कर रहे थे, और मुझे पूरा भरोसा है कि किसी को समझ में नहीं आ रहा हो कि अनिल सर कहना क्या चाहते हो। ठीक है, तीन वेरिएबल है तो क्या है क्या ई वाई, भाई क्या हो गया ई वाई तो इस डायरेक्शन में हो गया तो पोटेंशियल डिक्रीज कर गया, मतलब क्या कहना क्या चाह रहे हो। अब आते हैं देखो फीलिंग पर, तब मजा आएगा जबरदस्त तरीके से। हटाओ यार ये सब है ना बेकार चीज, क्या है भगवान जाने। ठीक, फीलिंग फीलिंग आते हैं जरा, जो अपना अपना जरा प्यार के पास आए, तब फिजिक्स पढ़ने में देखो मजा आएगा। देखो कैसे, मान लो बेटा ऐसे समझो जरा, बोर्ड एग्जाम हो रहा हो, क्या हो रहा हो भाई, बोर्ड एग्जाम हो रहा हो, अच्छी बात है। अब बोर्ड एग्जाम में फिजिक्स पेपर है, क्या है ये, फिजिक्स पेपर है, और 33 क्वेश्चंस टोटल आते हैं, ठीक है, 33 क्वेश्चंस है। और एक मान लो, मान लेते हैं, पता है क्या, JEE, JEE मेंस का एग्जाम मान लेते हैं, ठीक है, JEE मेंस एग्जाम। अब इसमें जो पेपर आता है ना, क्वेश्चन जो पेपर आता है, क्वेश्चन पेपर ये क्वेश्चन पेपर ऐसा नहीं होता कि सिर्फ फिजिक्स का क्वेश्चन आपको मिलेगा, या NEET का भी एग्जांपल मान लो, फिजिक्स केमिस्ट्री बायोलॉजी हमें पता है और मेंस में क्या फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स। तो भैया जब JEE मेंस का पेपर आप सामने बैठोगे, जैसे ही आपको पेपर मिलेगा ना, तो वो question paper is not a function of a single variable, यानी सिंगल सब्जेक्ट का एग्जाम नहीं है। तो ये कैसा है, तो बोले it is a function of multiple subject. क्या क्या, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स, तीन सब्जेक्ट पर डिपेंड कर रहा है ये क्वेश्चन पेपर, फंक्शन ऑफ तीन वेरिएबल है। अच्छा अच्छा, और ये बोर्ड एग्जाम में मान लो अगर फिजिक्स का क्वेश्चन पेपर हो रहा है तो यहां का जो क्वेश्चन पेपर होगा फिजिक्स का, ये देखो फंक्शन ऑफ कैसा है पता है क्या, सिर्फ फिजिक्स के क्वेश्चन पेपर आपको इसके अंदर दिखाएंगे। समझ में आ रहा है कि it is a function of single variable, सिर्फ फिजिक्स। बेटा समझना जरा, जैसा ही 33 क्वेश्चंस आपको सामने मिला टोटल बोर्ड एग्जाम में, फिजिक्स का पेपर आप देने बैठे एग्जाम में, तो क्या होगा, जैसे जैसे समय बीतते जाएगा ना, तीन घंटा का टोटल पेपर है, ठीक है, जैसे जैसे टाइम बीतते जाएगा ना, यानी कि DT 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 time change होते जा रहा है, आपका नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो है ना वो चेंज होते जाएगा। कैसे चेंज होते जाएगा, तो शुरू में टी इक्वल टू जीरो पर कितना, 33 क्वेश्चंस भाई, उसके बाद एक क्वेश्चन आपने बनाया तो आपके पास 32 क्वेश्चंस बना, तो टाइम पास होते जा रहा है, क्वेश्चन बनते जा रहा, बनते जा रहा, बनते जा रहा, तीन बना, चार बना, पांच बजा, बनते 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 दस क्वेश्चन बन गया। तो अब कितना बचा मेरे पास, 23, फिर दस बन गया, मतलब बन गया, अब कितना बचा मेरे पास, तेरह। यानी कि समझ में आते जा रहा, ओ जब भी कोई चीज ना फंक्शन ऑफ सिंगल वेरिएबल होता है तो विथ रेस्पेक्ट टू टाइम वो पैरामीटर क्या होते जाएगा, चेंज होते जाएगा, चेंज होते जाएगा, चेंज होते जाएगा। यानी यही फिजिक्स का क्वेश्चन पेपर जब सिंगल वेरिएबल होगा तो number of physics questions will change with respect to time. तो देखो यहां पर क्या हो रहा है, हम बोलते हैं क्या, यहां पर हम लोग डिफरेंशिएशन यूज करते हैं, डिफरेंशिएशन is used. क्यों? क्योंकि डीपी बटे डीटी है। देख लो, समझ लो कि फिजिक्स के क्वेश्चन पेपर जो है ना, नंबर जो भी उसका है चेंज हो रहा है टाइम के साथ। आ रहा है बात समझ में? क्वेश्चन पेपर ऐसे कर करके समझ लो, फीलिंग फीलिंग बता रहा हूं, ज्यादा कुछ लिखता नहीं हूं, मतलब समझ लो कि क्या है बस। फिजिक्स के क्वेश्चन पेपर चेंज होते जाएंगे विथ रेस्पेक्ट टू टाइम, खत्म कहानी, एक ही पेपर है तो भैया सीधे चेंज होते जाएगा, फिजिक्स का ही क्वेश्चन घटते जाएगा, घटते जाएगा, खत्म, दूसरे सब्जेक्ट की तो बात ही नहीं हो रहा, तो डिफरेंशिएशन कर दो। <laughs> लेकिन वहां बोले यहां जो क्वेश्चन पेपर मिलेगा ना उसमें क्या है, फिजिक्स का भी 25 क्वेश्चन है, केमिस्ट्री का भी 25 और मैथ्स का भी 25 क्वेश्चन है। तो एट ए टाइम क्या करोगे सोचो, तो out of three paper you will solve any one single paper. भाई कोई एक ही पेपर तो एट ए टाइम सॉल्व करोगे, ऐसा थोड़ी ना, तीन हाथ तीन आंख तीन सब ब्रेन सब है, एक के साथ शुरू हो गया फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स, लो भैया टी इक्वल टू जीरो पर तीन तीन क्वेश्चन सॉल्व हो रहा है, <laughs> ऐसा तो करेंगे नहीं। यानी कि तीन क्वेश्चन पेपर होने के बावजूद, क्वेश्चन पेपर एक है मतलब सब्जेक्ट्स तीन होने के बावजूद भी क्या करेंगे, at a time I will be solving only a single subject.
और टाइम के साथ देखो क्या होगा, अगर आपने फिजिक्स उठाया ना बेटा, तो फिजिक्स के क्वेश्चंस 25 आपके सामने है ना, टी इक्वल टू जीरो पर फिजिक्स के क्वेश्चन चेंज होते जाएंगे, चेंज होते जाएंगे। लेकिन जिसमें आप फिजिक्स सॉल्व कर रहे होगे ना, फिजिक्स के क्वेश्चन चेंज हो रहे होंगे। चेंज होने का मतलब है कि 30 था, सॉरी 25 था, उसमें सब 24 बचा, अब 23 बचा, अब 22, 21, 20। उसी समय केमिस्ट्री और मैथ्स के क्वेश्चंस क्या होंगे आपके पता है, कांस्टेंट होंगे, यानी वो 25 का 25 ही रहेगा। यही होता है। तो आप JEE मेंस या NEET के पेपर को आप सॉल्व कैसे कर रहे हो, तो you are solving the paper partially solve कर रहे हैं। कैसे सॉल्व कर रहे हैं पेपर को? पार्शियली सॉल्व कर रहे हैं। तीन में से कोई एक सब्जेक्ट हम सॉल्व करते हैं, बाकी दोनों को कांस्टेंट रखते हैं। ठीक है, जब हम केमिस्ट्री को सॉल्व कर रहे होंगे उस समय फिजिक्स और मैथ्स को हम नहीं देखते हैं, उसको कांस्टेंट रखते हैं, जितना है भैया रहने दो उन दोनों को, क्योंकि सिर्फ केमिस्ट्री ही तो चेंज होगा विथ रेस्पेक्ट टू टाइम। तो अगेन जब केमिस्ट्री सॉल्व करेंगे तो फिजिक्स मैथ को कांस्टेंट रखेंगे, और जब मैथ्स को सॉल्व कर रहे होंगे तो उसी समय फिजिक्स और केमिस्ट्री को रखेंगे constant. This is known as partial solving paper. कैसे क्वेश्चंस को सॉल्व करते हैं? We solve the question paper, question paper partially, partially. देखो पार्शियली सॉल्व करते हो ना, so here partial differentiation is used, so here partial differentiation is used, partial differentiation इसको बोलते हैं, पार्शियल डिफरेंशिएशन इज यूज्ड। भाई जब तक समझ में नहीं आता ना तो मजा नहीं आता है पढ़ने में, लेकिन यहां पर पार्शियली नहीं है, यहां पर तो एक ही पेपर था उसी को उठा के सॉल्व करना चालू कर दिया, तो फिजिक्स का क्वेश्चन चेंज होते जा रहा है विथ रेस्पेक्ट टू टाइम, तो भैया डिफरेंशिएशन कर दो, पार्शियली का कोई मतलब नहीं बना। समझ में आ गया? तो फिजिक्स जब चेंज करेंगे तो भाई यानी कि पता है बेटा, तो पार्शियल डिफरेंशिएशन को हम लोग लिखते कैसे हैं, कैसे लिखते हैं, अब मैं लिख करके कैसे बताऊं इसमें, देखो है ना, ऐसे करके, ये, ये डी नहीं लिखते, डी ना लिख करके ना टेढ़ा ऐसे करके लिखेंगे। मान लो ये जो भी फंक्शन है ना, तो बोले कि ये जो फंक्शन हो गया तो डेल एफ बटे क्या करेंगे पता है, डेल पी, डेल एफ बटे क्या है, डेल पी। ये एफ का मतलब हो गया कि क्वेश्चन पेपर समझ लो, फंक्शन, ये इसमें तीन सब्जेक्ट्स है, ये तीन सब्जेक्ट्स का वेरिएबल है, लेकिन at a time we will change the questions with respect to P का मतलब क्या होगा कि I am solving physics paper, I am solving physics paper, तो फिजिक्स का क्वेश्चंस जो होगा ना वो चेंज होते जाएगा, चेंज होते जाएगा, लेकिन उसी समय केमिस्ट्री और मैथ्स क्या रहेगा, कांस्टेंट। इसी को बोलते हैं, ये जो डेल घुमा हुआ है ना, इसको बोलते हैं पार्शियल डिफरेंशिएशन, कि out of three question paper you are solving only physics. तो इसका मतलब हो जाएगा क्या, इसका मतलब हो जाएगा physics will be changing, physics will be changing, physics will be changing, but chemistry and maths, chemistry and maths will be constant, will be constant. कहने का मतलब हो गया, क्योंकि यहां पर मेरे पास तीन सब्जेक्ट है, तो कोई एक को चेंज होते रहेगा, है ना, डीपी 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 फिजिक्स का क्वेश्चन चेंज हो रहा है, केमिस्ट्री मैथ को टच मत करो, वो कांस्टेंट है।
यही हो गया सिंपल सा। तो डेल डेल डेल, उसको क्या बोलते हैं, डेल बोलते हैं। क्या बोलते हैं इसको ऐसे करके, डेल डेल, और इसको क्या बोलेंगे, डी। समझ में आ गया? ठीक है, मैं करके बताता हूं तब थोड़ा सा और फील आएगा। यही चीजें देखो जरा, ये जो वी है ना, ध्यान से देखना, ये जो वी देखो, ई क्या होता है, माइनस डी वी बटे डी आर, ई होता है माइनस डी वी बटे डी आर। वी क्या है भैया, यहां पर तीन सब्जेक्ट है हमारे पास, JEE मेंस का एग्जाम है, तीन सब्जेक्ट, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स, उसको सॉल्व करना है। तो एट ए टाइम ना किसी कोई एक सब्जेक्ट के ही रेस्पेक्ट में इसको हम सॉल्व करेंगे, ठीक है। तो वही मेरा देखो ये आएगा एक सब्जेक्ट का, देखो कैसे, तो ये है एक्स, ये है वाई, ये है जेड, यहां पर क्या ये तीनों है, तो कैसे निकालोगे, तो बोले ये जो ई एक्स है ना, एक्स का मतलब समझ लो कि फिजिक्स को सॉल्व करना है, तो बोले भैया ये हो जाएगा माइनस डेल वी बटे डेल एक्स हो जाएगा, माइनस डेल वी बटे डेल एक्स हो जाएगा। यहाँ पर एक्स वाई जेड हो गया, तीनों सब्जेक्ट है मेरा, I am solving it with respect to x, तो मेरा Gravitational Field निकलेगा एक्स डायरेक्शन में, यानी एक्स डायरेक्शन का मतलब क्या हो गया कि फिजिक्स के डायरेक्शन में सारे क्वेश्चन दन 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 सॉल्व होते जाएंगे। लेकिन जब ये कर रहे होगे तो भैया वाई एंड जेड जो होगा यहां पर क्या हो जाएगा, कांस्टेंट हो जाएगा। सिमिलरली ई वाई कैसे लिखोगे, वाई का मतलब कि केमिस्ट्री सॉल्व करो आप, तो जब केमिस्ट्री सॉल्व कर रहे होंगे तो बाकी फिजिक्स और मैथ कांस्टेंट रखना, तो इसी को बोलते हैं पार्शियली सॉल्व करो क्वेश्चन पेपर को। देखो पार्शियली सॉल्व करो क्वेश्चन पेपर को विथ रेस्पेक्ट टू वाई, तो वाई के रेस्पेक्ट में तो भैया एक्स एंड जेड को हाथ ना लगाना, तो ये हो रहेगा कैसा, कांस्टेंट। सिमिलरली ई जेड, तो ये हो जाएगा माइनस डेल वी बटे डेल जेड, ठीक है। तो यहां पर जेड यानी कि physics chemistry maths, maths solve कर रहे हो तो भैया फिजिक्स केमिस्ट्री कांस्टेंट रखो, तो x and y will be constant. इस तरह से हम ना E x E Y E Z निकाल लेते हैं, जो भी आएगा ये वहां रख देंगे, हैंड्स Gravitational Field निकल जाता है। अब देखो इतना बेहतर तरीके से समझ में आया होगा, जबरदस्त तरीके से बेटा समझ में आया होगा। कसम से बेटा आप कहीं भी पढ़ाई करते हो, चाहे आप कोटा के ही कोई बहुत से बड़े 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 इंस्टीट्यूट में क्यों नहीं पढ़ाई करते हो, अगर आपने ये टॉपिक पढ़ा होगा ना, चाहे वर्क एनर्जी पावर में, ये मैथमेटिकल आपको बता दिया जाता है। देखो फंक्शन ऑफ तीन है ना, तो एफ ऑफ एक्स यही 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 माइनस डेल वी बटे डेल एक्स हो गया, ठीक है ठीक है ठीक है। अरे भैया फीलिंग तो बताओ, फीलिंग तो बताओ फिजिक्स का, जिससे हमें मन लगे, तब पता चलता हो बोर्ड एग्जाम में एक पेपर मिलता है, एक ही को सॉल्व करते हैं तो डिफरेंशिएशन। JEE में से तीन पेपर मिलता है, उसमें से कोई एक एट ए पर्टिकुलर टाइम में हम सॉल्व करते हैं, it means we are partially solving the paper, partially differentiation पढ़ रहे हैं। <laughs> पता चलना चाहिए कि क्यों पार्शियल डिफरेंशिएशन भैया, क्यों काहे का टेढ़ा, हम नहीं करेंगे टेढ़ा तो तो अब बोलना पड़ेगा नहीं भैया, करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि जिंदगी में हम यही करते हैं। <laughs> NEET का पेपर मिलता है तो तीनों थोड़ी साथ चालू हो जाते हैं, JEE एडवांस में तीनों थोड़ी चालू हो जाते हैं। तब जब दुनिया में नहीं चालू हो तो भैया तो बोर्ड पर फिजिक्स में कैसे चालू हो जाएगा? बिना दुनिया को टच किए उधर इधर कुछ होता ही नहीं है। ठीक है, चलो आ जाओ क्वेश्चन देखते हैं। Given v equal to x square y z है, v equal to क्या है देखो जरा एक्स स्क्वायर वाई जेड है, इसका मतलब ये फंक्शन ऑफ देखो क्या है एक्स वाई जेड, ये तीनों वेरिएबल पर डिपेंड कर रहा है। ठीक, बोलता है find gravitational field at point one two three in that region, यानी Gravitational Field हमें बोला है निकालने के लिए एट कहां वन टू थ्री पर, बताओ कि क्या। ठीक है, तो पता चल गया कि जब ना वही फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ तीनों है तो भैया एक एक कर करके निकालो। तो ई एक्स मतलब क्या हो जाएगा, तो माइनस डेल we बटे डेल एक्स। बेटा ये जो लिखता हूँ ना ऐसे करके, ये डी ई एल डेल कहलाता है। ठीक है, डेल पार्शियल इसका मीनिंग होता है। ठीक, कैसे सॉल्व कर किया जाए, तो बोले माइनस डेल बटे डेल एक्स, we के जगह पर क्या है देखो जरा एक्स स्क्वायर वाई जेड, ये देखो जरा फिर लेना फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ तीनों मिल गया, हम सिर्फ फिजिक्स सॉल्व कर रहे हैं। तो भैया सिर्फ फिजिक्स सॉल्व करोगे तो केमिस्ट्री और मैथ टच ना करो, मतलब उसको कांस्टेंट रखो। It means x के रेस्पेक्ट में डिफरेंशिएट अगर हो रहा हो, चेंज हो रहा हो, तो भैया वाई जेड is constant, तो ये दोनों कांस्टेंट है, कांस्टेंट किधर आ जाता है बाहर, तो यानी माइनस वाई जेड हो गया, कांस्टेंट आ गया बाहर। तो बेसिकली डिफरेंशिएशन किसका हो रहा है देखो जरा एक्स स्क्वायर का हो रहा है। तो पार्शियल डिफरेंशिएशन का मतलब है तो डिफरेंशिएशन ही, बस समझंती विद्या इतना ही है कि एक्स के रेस्पेक्ट में करते हो तो वाई जेड कांस्टेंट हो जाता है, वो बाहर चला जाता है। आंसर क्या आएगा, तो वाई जेड और एक्स स्क्वायर का डिफरेंशिएशन होगा क्या, टू एक्स, देख लो जरा, तो होना तो वही है, तो minus two x y z हो गया। This is क्या आया, ई एक्स आया है, क्या आया है ई एक्स। सिमिलरली ई वाई एक एक करके हम निकाल लेते हैं। देखो ई वाई हो जाएगा माइनस कितना, डेल we बटे डेल वाई, तो ये हो जाएगा माइनस डेल बटे डेल वाई, ये this is x square y z. ठीक है, वाई के रेस्पेक्ट में सॉल्व करेंगे तो एक्स और जेड कांस्टेंट, तो ये एक्स स्क्वायर और जेड आ जाएगा कांस्टेंट बाहर, तो बोले डिफरेंशिएशन की कौन बचेगा अंदर, सिर्फ वाई। वाई का differentiation with respect to y क्या हो जाएगा, वन है तो डी वाई बटे डी वाई ही, यानी माइनस एक्स स्क्वायर जेड आया है क्या, ई वाई, ई वाई हो गया। सिमिलरली ई जेड निकाल लो, तो माइनस डेल we बटे डेल जेड, तो माइनस डेल बटे del z x square y z. तो बोले जेड के रेस्पेक्ट में करें डिफरेंशिएट तो एक्स वाई कांस्टेंट हो जाएगा, तो माइनस एक्स स्क्वायर वाई चला गया बाहर, तो बोले कि डेल बटे डेल जेड और यहाँ भी जेड, क्या है यहाँ पर जेड, तो d z d z one यानी माइनस एक्स स्क्वायर वाई आया। देखो जरा ई जेड आ गया।
E Z आ गया। अब ये जो Gravitational Field मेरा है ना, X component, Y component, Z component, ये सब कैसा आया, वेरिएबल है सब, यानी एक्स वाई जेड पर डिपेंड कर रहा है। तो हमें Gravitational Field निकालने कहां पर बोला, एक पॉइंट पर बोला है निकालने के लिए। देखो कितना, वन टू थ्री, तो लिखेंगे कैसे वो देखो ध्यान से, इसको यहीं रहने देते हैं। देखो लिखेंगे कैसे, तो बोले सिंस Gravitational Field जो होगा वो होगा कितना, E X I cap E Y J cap plus E Z K cap. E X कितना है, तो ई एक्स देखो minus two X Y Z. तो पता है एक तो ये कर सकते हैं बेटा कि यहीं पर वैल्यू पुट कर लो सब जगह पे, ताकि लास्ट में रख दो, या वहां पर भी पुट कर सकते हैं। तो मैं एक बार रख करके दिखाता हूँ, ठीक है। देखो minus two X Y Z है ना, तो यहां रखें क्या, minus two X Y Z I cap plus E Y कितना है देखो माइनस एक्स स्क्वायर जेड, तो माइनस एक्स स्क्वायर जेड हो गया, प्लस ई जेड कितना है माइनस एक्स स्क्वायर वाई, तो ये हो जाएगा minus x square Y K cap हो गया। This is Gravitational Field, ये वेरिएबल वाला आंसर हो गया, ठीक है। लेकिन हमें बोला है कि भैया निकालो one comma two comma three पर निकालो, तो ये भी आंसर है, लेकिन जिस पॉइंट पर बोला वो निकालो, तो ये सारा वैल्यूज यहाँ पुट कर दो, ठीक। तो ये होगा कितना, देखो minus two into X Y Z, X Y Z, तो ये वन टू थ्री हो जाएगा, इतना आई कैप, ठीक है। <laughs> जैसे बोला वैसे निकाल दो। Minus x square, x square मतलब वन का स्क्वायर, तो ये भैया वन का स्क्वायर इंटू जेड, जेड कितना है थ्री, तो इतना जे कैप हो गया, plus minus x square into Y, X square का मतलब वन का स्क्वायर, तो ये हो जाएगा माइनस वन का स्क्वायर इंटू वाई मतलब टू, ये हो जाएगा के कैप। हेंस फाइनल आंसर तीन दूनी छः दूनी बारह, तो माइनस बारह आई कैप, ये माइनस कितना हो जाएगा तीन जे कैप, और ये हो जाएगा माइनस दो के cap. This is gravitational field at one two three. और हमें मैग्नीट्यूड इसका बोलेगा तो root under twelve square plus three square plus two square निकाल लेंगे। तो यही है, ऑप्शन में ऐसे ही दिया रहता है। तो मेरे ख्याल से समझ में आया होगा विथ फीलिंग कि हम लोग कैसे इसे कैलकुलेट करते हैं। अब आपके लिए एक होमवर्क क्या है भाई, देखो इतना हम बताते तो एक सिंपल क्वेश्चन कि Gravitational Field गिवन है twenty I cap plus thirty J cap, if the potential at the origin is taken to be zero, यानी बोल दिया ओरिजिन मतलब जीरो कॉमा जीरो पर पोटेंशियल है जीरो, बोलता find the potential at two comma two, तो पता है जीरो कॉमा जीरो से टू कॉमा टू, जीरो जीरो पर है पोटेंशियल जीरो, यहां पर पोटेंशियल होगा क्या, let it be V. Comment section में बताओ <laughs> कि आंसर इसका होगा क्या, कमेंट करो।
देखें कि किसका आंसर सही आता है। ठीक है, लिख लो क्वेश्चन बढ़िया से, सॉल्व करने की कोशिश करो खुद से। हर लेक्चर में कोशिश कर रहा हूं कि एक एक होमवर्क क्वेश्चन जरूर दूं, जिससे कि जो है ना लेक्चर कैसे पढ़े भाई, समझ में आया कि नहीं आया, और उसको लेकर क्या सवाल बन भी रहे हैं कि नहीं बन रहे। ठीक है, चलो बेटा मिलते हैं अगले लेक्चर में, अच्छे से पढ़ाई करते रहो। Thank you.